Hello everyone, welcome to GATE Academy's free crash course. मैं हूं गोपाल शर्मा और मैं आपको पढ़ा रहा हूं हीट ट्रांसफर। सो प्रीवियस लेक्चर में हम लोगों ने पढ़ा हीट एक्सचेंजर्स के बारे में, हम लोगों ने कुछ न्यूमेरिकल्स भी देखे वहां पर। हीट एक्सचेंजर का जो टॉपिक है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वहां से काफ़ी क्वेश्चंस आए हुए हैं प्रीवियस ईयर्स में भी, तो आई होप आप लोग उसको काफ़ी अच्छे से हैंडल किए होंगे। और यहाँ पर जो हीट एक्सचेंजर वाला पार्ट है और जो बाकी पार्ट्स है सभी के लिए आप लोग जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है उसको ट्राई कीजिए बिल्कुल। और अगर आपके पास नंबर ऑफ क्वेश्चंस अवेलेबल है तो सारे क्वेश्चंस आप लोग ट्राई करते रहिए। अपने प्रैक्टिस वाला पार्ट जो है कभी भी आप लोग लूज एंड पे मत छोड़िए। तो अब हम लोग अपने जर्नी के एंड पे लगभग आ चुके हैं, है ना। Radiation Heat Transfer अब हम लोग पढ़ते हैं, ठीक है। तो चलिए आज के लेक्चर में स्टार्ट करेंगे हम लोग Radiation Heat Transfer। मैं आप लोगों को काफ़ी चीज़ें जो उसमें हैं, जितनी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, स्पेशली जो शेप फैक्टर वाला पार्ट है, वो कोशिश करूंगा कि पूरी तरह से समझ आ जाए। चलिए ठीक है, स्टार्ट करते हैं आज का lecture. So Radiation Heat Transfer के बारे में हम लोगों को बेसिक नॉलेज है, पहले हम लोगों ने स्टार्टिंग में मोड ऑफ हीट ट्रांसफर पढ़ा हुआ है। तो जो Radiation Heat Transfer होता है वो एक ऐसा मोड ऑफ हीट ट्रांसफर जो कि विदाउट मीडियम भी एग्जीक्यूट हो सकता है, ठीक है। इसमें मीडियम की ज़रूरी यहाँ पर आवश्यकता कुछ नहीं होती है, आराम से बिना मीडियम के भी ये हो सकता है। अब इसके बारे में कुछ फंडामेंटल लॉ है, उनको अब एक एक करके हम लोग समझना चालू करते हैं। तो first of all Radiation Heat Transfer होता कैसे है? तो Radiation Heat Transfer होता है by virtue of electromagnetic waves. Electromagnetic wave क्या होती है? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स ऐसी वेव्स हैं जो तब एमिट होती है किसी बॉडी से अगर उसमें चार्ज पार्टिकल्स जो हैं वो एक मैग्नेटिक फील्ड के प्रेजेंस में मूव कर रहे हों, ठीक है। तो ऐसे केसेस में इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जो है वो एमिट होती है, करेक्ट बात है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में जो फोटॉन्स है that is quanta of energies, वो अलोंग द वेव मूव कर रहे होते हैं, यानी कि जब बॉडी से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव निकलेगी सो उस वेव में जो एनर्जी है इन फॉर्म ऑफ फोटॉन्स वो भी इन्वॉल्व होगी, और फिर फोटॉन्स के थ्रू जो एनर्जी है वो एक बॉडी से दूसरे बॉडी में ट्रांसफर हो जाएगी। बहुत ही आसान है, ठीक है। अब इस बारे में एक फंडामेंटल लॉ है दैट इज प्रोवोस्ट लॉ, जो कि कहता है कि अगर कोई भी बॉडी है, है ना, अगर कोई बॉडी है जिसका टेम्परेचर एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर से ज़्यादा है तो उस कंडीशन में वहां से रेडिएशन एमिट होगा, ठीक है। क्योंकि रेडिएशन जो होता है that is due to the motion of charge particle in a magnetic field. और अगर बॉडी में हम लोग एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर की बात करें तो सारे जो सारे जो एटॉमिक सब एटॉमिक जो मोशंस होते हैं वो स्टक हो जाते हैं, वो वहां पर बॉडी जो है कंप्लीटली रेस्ट पे आ जाती है, उसके अंदर के सारे पार्टिकल्स एब्सोल्यूट रेस्ट पे आ जाते हैं एट एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर। तो ऐसे केस में फिर चार्ज पार्टिकल्स का मोशन होना पॉसिबल नहीं होगा, और इसलिए एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर पर चाहे वो बॉडी मैग्नेटिक फील्ड में क्यों ना हो, क्योंकि उसके अंदर के जो चार्ज पार्टिकल्स हैं वो मूव करना बंद कर चुके होंगे, that's why absolute zero temperature पर कुछ भी रेडिएशन एमिट नहीं होगा। और जैसे ही बॉडी अबव एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर यानी कि जीरो केल्विन से जैसे ही ज़्यादा टेम्परेचर पर होगी वहां पर जो पार्टिकल्स है उसमें मोशन होगा और वहां से फिर रेडिएशन देखने आपको मिलेगा। तो कोई भी बॉडी हो, ठीक है, अगर उसका टेम्परेचर अबव जीरो केल्विन है तो वहां पर डेफिनेटली उससे रेडिएशन एमिट हो रहा होगा, ठीक है। This is the Provost law. अब Radiation Heat Transfer जो होता है उसको हम लोग हमारे हीट ट्रांसफर के प्रॉब्लम पे कंसिडर तब करते हैं जब टेम्परेचर काफी प्रोमिनेंट होता है। एट लोअर टेम्परेचर एक नॉर्मल टेम्परेचर लाइक 40 डिग्री 50 डिग्री इस तरह के छोटे मोटे टेम्परेचर के लिए हम लोग उतना ज़्यादा रेडिएशन को कंसिडर नहीं करते हैं। हाँ, लेकिन हाँ, हाई टेम्परेचर्स पर, हायर टेम्परेचर्स पर जो Radiation Heat Transfer है उसको कंसिडर करा जाता ही है, उसको नेग्लेक्ट नहीं किया जा सकता फिर, ठीक है। तो ये रहा एक बेसिक सा इंट्रो आपकी Radiation Heat Transfer के बारे में। तो Radiation Heat Transfer एक ऐसा मोड ऑफ हीट ट्रांसफर है जो कि विदाउट मीडियम पॉसिबल होता है। कोई भी बॉडी अगर absolute zero temperature that is zero kelvin से अगर हायर टेम्परेचर पर है तो उससे रेडिएशन जो है वो एमिट होते हैं। नाउ बात करते हैं थर्मल रेडिएशन की, ठीक है। तो रेडिएशन जो है basically that is nothing but electromagnetic waves. तो जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स हैं उनमें वैरायटी ऑफ वेवलेंथ होती है। वेवलेंथ को हम लोग लैम्डा से रिप्रेजेंट करते हैं। This is your wavelength, metre या आप लिख सकते हो माइक्रोमीटर में, ठीक है। तो इसकी जो वैल्यू है वो जीरो से लेकर के इनफाइनाइट तक हो सकती है। हमको वैरायटी ऑफ वेवलेंथ हमारे लिए पॉसिबल है। तो जीरो से लेकर के, जीरो से लेकर के आप लोगों की ये इनफाइनाइट तक जा सकती है। आप चाहो तो इसको इस तरह से भी लिख सकते हो, ठीक है। नाउ इस रेंज में हम बात करें अगर तो ten raise to power minus one micrometre, okay, to ten raise to power two micrometre, ये जो रेंज है this is the range for the thermal radiation. इस रेंज में जो वेवलेंथ्स होती हैं उनको हम बोलते हैं थर्मल रेडिएशंस, ठीक है। इसके अलावा भी और रेडिएशंस होते हैं, इसके अलावा भी और रेडिएशंस होते हैं क्योंकि मैंने पूरा आपको वेवलेंथ का रेंज बताया है, जीरो से लेकर इनफाइनाइट तक के वेवलेंथ की रेंज होती है जितनी भी वेव्स निकल रही होती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो रेंज है that is your, that is your thermal radiation, है ना। अब जो भी बॉडी है अगर वो किसी भी टेम्परेचर पर होगी तो वहां से रेडिएशन जो है वो एमिट हो रहा होगा, that's for sure, okay. Now यहां पर अब इन प्रॉब्लम्स को समझने के लिए हम लोगों को कुछ बेसिक से हाइपोथेटिकल बॉडीज, कुछ आइडियल केसेस के बारे में समझना होगा ताकि हम लोग आगे जा पाएं, ठीक है। तो हमको अभी तक इतना समझ आ चुका है कि Radiation Heat Transfer क्या होता है और कैसे होता है और कब होता है। ये तीन चीज हम लोगों को अभी तक क्लियर है। क्या होता है भाई, ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के थ्रू होने वाला हीट ट्रांसफर है, ठीक है। कैसे होता है भाई, कैसे होता है, अगर कोई भी बॉडी में है, अगर उसके, उसको आप लोग हायर टेम्परेचर पर रखे हो, अगर उसका टेम्परेचर हायर यानी कि एब्सोल्यूट जीरो से ज़्यादा है तो उसके अंदर जो चार्ज पार्टिकल है उनको मोशन करेंगे, तो in presence of a magnetic field वहां पर उससे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स एमिट होंगे। ये इतना हम लोग जान चुके हैं। नाउ डिफरेंट टाइप्स ऑफ हम लोग हाइपोथेटिकल बॉडीज देखते हैं जिसके बेसिस पे हम लोग Radiation Heat Transfer को एनालाइज करते हैं। तो एक बात करते हैं हम लोग जस्ट कि कोई एक सरफेस है, लेट अस से कोई सरफेस है, कोई भी है ना, सरफेस मीन्स जो भी बॉर्डर बॉडी का जो आउटर जो बाउंड्री होगी उसकी, ठीक है। तो ये सरफेस है किसी बॉडी का। अब इस बॉडी पर, इस बॉडी पर किसी सोर्स से, कोई सोर्स होगा, जैसे कि आप सब सूर्य को ही ले लो, अपने सन को ले लो, तो वहाँ से कुछ हीट इसमें रेडिएशन के थ्रू आई, ठीक है, कुछ हीट इसमें रेडिएशन के थ्रू आई। अब यहाँ पर तीन चीजें हो सकती हैं। पहला, पहला ये कि ये जो सरफेस है, ये जो गिरने वाली रेडिएशन है, इसको थोड़ा सा एब्जॉर्ब करे, कुछ एब्जॉर्ब करे, तो यहाँ इसने कुछ पार्ट जो है इसका एब्जॉर्ब कर लिया, तो क्यू ए जो है that is the radiation absorbed by the body. कुछ सरफेस हो सकता है कि थोड़ा सा अच्छा फिनिश वगैरह हो उसमें कुछ, है ना, तो थोड़ा सा चमकीला सा हो, तो कुछ रेडिएशन को ये रिफ्लेक्ट कर देगा, इस तरह से रिफ्लेक्ट कर देगा कुछ को। तो जो पोर्शन इसने रिफ्लेक्ट किया that is Q R. तो इस क्यूब में से कुछ हिस्सा एब्जॉर्ब हो चुका है, कुछ हिस्सा रिफ्लेक्ट हो चुका है। अब मान लो बॉडी थोड़ी सी ट्रांसपेरेंट है, मतलब not completely but partial, हाँ थोड़ा बहुत आर पार दिखता है, तो यहाँ पर, यहाँ पर आप लोगों का कुछ रेडिएशन इस बॉडी से आर पार हो गया, ट्रांसमिट हो गया, Q T, that is the radiation which is transmitted through the body, यानी कि इस बॉडी के आर पार हो गई। जैसे का-, एक ग्लास देखा होगा आपने जिसके आर पार तो नहीं दिखता, लेकिन हाँ, अगर उस पर रोशनी हो तो अंदर रोशनी आती है, तो it is not completely transparent, partially transparent है वो, ठीक है, ओके। Now ऐसे केस में, ऐसे केस में मैं क्या लिख सकता हूँ यहाँ पर, सिंपल मैथमेटिक्स, भाई जितनी हीट आई है ना वो तीन हिस्सों में बढ़ गई, that is Q A plus Q R plus Q T. तो कुछ हिस्सा एब्जॉर्ब हुआ, कुछ, कुछ हिस्सा रिफ्लेक्ट हुआ, कुछ हिस्सा ट्रांसमिट हुआ। अब यहाँ से मैं क्यू को इस तरफ ट्रांसफर कर दूँ, या ऐसे कह लो दोनों साइड क्यू का डिवीजन कर दूँ, तो मिल जाएगा Q A by Q. So this is a fraction which represents that how much of the total is being absorbed. This is the fraction QR by Q, another fraction QT by Q, and this will be equal to 1. तो आपको आपका कितना हिस्सा एब्जॉर्ब हुआ, कितना हिस्सा रिफ्लेक्ट हुआ और कितना हिस्सा ट्रांसमिट हुआ, ये यहाँ से दिख रहा है। So this fraction represents QA by Q. This is the fraction of radiation being absorbed by the body. This is the fraction, this is fraction of radiation, of radiation, okay, being absorbed, being absorbed by the body, okay, being absorbed by the body. इसको लिखते हैं हम लोग alpha, which is known as absorptivity, एब्जॉर्प्टिविटी, ठीक है। नेक्स्ट बनता है आपके पास क्यू आर बाई क्यू, तो ये बता रहा है भाई कितना हिस्सा आपने रिफ्लेक्ट किया। So fraction of radiation, fraction of radiation, fraction of radiation reflected, reflected by the body, इसको लिखते हैं हम लोग रो। रो क्या आपके पास? रिफ्लेक्टिविटी, रिफ्लेक्टिविटी, ठीक है, रिफ्लेक्टिविटी। ओके, नाउ इसमें से कुछ हिस्सा आपका ट्रांसमिट भी तो हुआ है तो उसको लिखते हैं, तो ये हो जाएगा आपके पास Q T by Q, this is fraction of, fraction of okay radiation, radiation transmitted, transmitted through the body, ठीक है, इसको बोलते हैं transmissibility, okay, that is tau, okay, ठीक है। सो यहां से मैं लिख सकता हूं अब alpha plus rho plus tau is equal to one. तो कोई भी बॉडी हो, है ना, कोई भी बॉडी हो, चाहे कोई हाइपोथेटिकल बॉडी हो, चाहे कोई रियल बॉडी हो, दोनों में एक चीज कॉमन है कि वो कुछ हिस्सा एब्जॉर्ब कर रही होगी, कुछ हिस्सा रिफ्लेक्ट कर रही होगी और कुछ हिस्सा वो ट्रांसमिट कर दे रही होगी, ठीक है। तो जितना हिस्सा एब्जॉर्ब हुआ, जितना हिस्सा या परसेंट कह लो उसने रिफ्लेक्ट किया, जितना परसेंट उसने ट्रांसमिट किया, सभी को जोड़ोगे तो क्या मिल जाएगा भाई, हंड्रेड परसेंट मिल जाएगा। Okay, so absorptivity plus reflectivity plus transmissivity is equal to one आपके पास हो गया, ठीक है। नाउ अब यहीं से डिफाइन करा जाएगा डिफरेंट बॉडीज को। सबसे पहले आता है हमारे पास ब्लैक बॉडी। ब्लैक बॉडी, तो ब्लैक बॉडी ऐसी बॉडीज को कहते हैं, ब्लैक बॉडी ऐसी बॉडीज को कहते हैं, ब्लैक बॉडी ऐसी बॉडीज को कहते हैं जो कि अब उसके सरफेस पे एब्जॉर्ब्ड सारे के सारे रेडिएशन को एब्जॉर्ब कर लेती है, सारे के सारे रेडिएशन को क्या कर लेती है, एब्जॉर्ब कर लेती है। तो इसके लिए Q A is equal to Q हो गया, है ना, यानी कि अल्फा इज इक्वल टू क्या होगा, पूरा हंड्रेड परसेंट क्या हो रहा है, एब्जॉर्ब हो रहा है, तो अल्फा इज इक्वल टू वन होगा ऐसी बॉडी के लिए, ठीक है। तो अल्फा इज इक्वल टू वन हो जाएगा, तो rho plus tau is equal to zero, और आप लिख सकते हो rho equal to tau equal to zero, यहां पर इस तरह से होगा, है ना, इस तरह से यहाँ पर होगा। तो पूरा का पूरा उसमें सिर्फ एब्जॉर्ब हो रहा है, कुछ भी रिफ्लेक्ट नहीं हो रहा है, कुछ भी ट्रांसमिट नहीं हो रहा है। ऐसी बॉडी को कहते हैं हम लोग ब्लैक बॉडी। ना इसका मतलब ये नहीं कि बॉडी ब्लैक कलर की होनी जरूरी है, ब्लैक डजंट मीन्स कि ये कलर है, ठीक है। ब्लैक बॉडी जस्ट इसको नाम दिया गया, इसका मतलब ये नहीं कि उसका कलर हमेशा एकदम मैंडेटरी है कि ब्लैक होना चाहिए। जो हमारे पास क्लोजेस्ट, जो क्लोजेस्ट एग्जाम्पल है ब्लैक बॉडी का हमारे अराउंड में, वो है स्नो। शिमला में जाओगे कभी तो आपको बर्फ दिखती है, स्नो 0.989 के अराउंड उसका अल्फा होता है, ठीक है, स्नो के लिए। तो वो कलर में वाइट है, जो स्टार्च है, जो मिल्क होता है, ये लोग, इस लोग की एब्जॉर्प्टिविटी काफ़ी ज़्यादा होती है, बट कलर देख सकते हो, दूध भी कभी काला तो होता नहीं, सफ़ेद होता है, स्नो भी कभी काला होता नहीं, सफ़ेद होता है, है ना। तो यहाँ पर कलर से इसका कोई लेना देना नहीं है। हालांकि जब हमको कुछ किसी बॉडी को आर्टिफिशियली किसी की एब्जॉर्प्टिविटी बढ़ाना होगा तो जनरली एक हम क्या करते हैं, उसको ब्लैक कलर से पेंट करते हैं, लैंप ब्लैक कलर से उसको पेंट कर देंगे अगर, तो उस कंडीशन में उसकी एब्जॉर्प्टिविटी काफ़ी इंक्रीज हो जाती है, ठीक है। बट एक परफेक्ट ब्लैक बॉडी या जो हम लोग ब्लैक बॉडी पढ़ेंगे हाइपोथेटिकली, उसके लिए हमेशा अल्फा इक्वल टू वन होता है। उसके बाद आती है आपके पास वाइट बॉडी। वाइट बॉडी, तो वाइट बॉडी ऐसी बॉडी को कहते हैं जो कि पूरी तरह से, जो कि पूरी तरह से चीजों को रिफ्लेक्ट कर देती है, यानी कि इसके लिए, इसके लिए जो रो होता है वो क्या हो जाता है, इज इक्वल टू वन हो जाता है। तो ऐसी बॉडी जो कंप्लीटली सारे रेडिएशन को क्या कर देती है, रिफ्लेक्ट कर देती है, उसके लिए आप लोग बोलते हो कि वो वाइट बॉडी है, रो इक्वल टू वन होता है वाइट बॉडीज के लिए, ठीक है, रो इक्वल टू वन होता है। जैसे कि मिरर आप जो देखते हो घर में, जो नॉर्मल आप लोग घर में जो मिरर देखते हो उसमें भी मैक्सिमम रेडिएशन जो है वो रिफ्लेक्ट हो जाता है। तो यहाँ पर हम उसको एक वाइट बॉडी के क्लोज मान सकते हैं, हंड्रेड परसेंट वहां पर भी नहीं होगा क्योंकि ये हाइपोथेटिकल बॉडी है। हंड्रेड परसेंट कोई रिफ्लेक्ट कर रहा हो, थोड़ा बहुत भी वो एब्जॉर्ब ना कर रहा हो, ऐसा नहीं हो सकता। हाँ ठीक है, जैसे कि उसको परफेक्टली ओपैक रखा जाता है तो यस I can say भाई कि मिरर के आर पार तो कुछ नहीं जा रहा होगा, ठीक है, इस तरफ रोशनी नहीं जा रही होगी, चलो ठीक है ऐसा मान लिया कि परफेक्टली ओपैक है, कुछ भी आर पार नहीं हो रहा, लेकिन मिरर को अगर आप धूप में रखते हो तो थोड़ी देर में वो गर्म होता है, इससे समझ आ रहा है कि कुछ ना कुछ वो एब्जॉर्ब भी कर रहा होगा, ऑब्वियस सी बात है, है ना। तो ये वाइट बॉडी होती है जो कंप्लीटली चीजों को क्या कर देती है, रिफ्लेक्ट कर देती है, और ये भी कैसी बॉडी है, एक हाइपोथेटिकल बॉडी है। अब इसके बाद आती है ग्रे बॉडी। अब कुछ लोगों को लगता है कि ग्रे बॉडी का मतलब होता होगा sir real body, no, grey body is also hypothetical body. Okay, grey body, grey body ये भी कैसी बॉडी है, एक हाइपोथेटिकल बॉडी है। तो ग्रे बॉडी के लिए आप लोग लिख सकते हो alpha plus rho plus tau is equal to one, मतलब ये कुछ रेडिएशन रिफ्लेक्ट करेगी, कुछ एब्जॉर्ब करेगी, कुछ ट्रांसमिट करेगी।
ठीक है। और सभी को जोड़ोगे तो ऑब्वियसली बात है वन मिलने वाला है। तो बोलोगे सर ये तो रियल चीज हो गई, ऐसा तो रियल में होता है, तो फिर सर ये हाइपोथेटिकल क्यों है? तो बेटा ये हाइपोथेटिकल इसलिए है क्योंकि जो ग्रे बॉडी है, ग्रे बॉडी में ये माना जाता है कि जो अल्फा रो टाउ ये हमेशा कांस्टेंट रहते हैं इररिस्पेक्टिव ऑफ टेम्परेचर। बॉडी का टेम्परेचर कुछ भी हो उसका अल्फा वही रहेगा, उसका रो वही रहेगा, उसका टाउ वही रहेगा, उसमें कुछ भी चेंजेस नहीं आ रहे हैं, ठीक है। सारे के सारे टेम्परेचर्स पे इनका ये जो है वैल्यू हमेशा कांस्टेंट रहता है, ठीक है। सो दैट इज वाई ये एक हाइपोथेटिकल बॉडी, क्योंकि रियल बॉडीज जो होती हैं उनकी एब्जॉर्प्टिविटी, रिफ्लेक्टिविटी, ट्रांसमिसिविटी ये सब टेम्परेचर एक्सेट्रा के हिसाब से चेंज हो जाती है। यानी कि एक शॉर्ट टर्म में बोलूं तो रियल बॉडी के लिए, फॉर रियल बॉडी आपका एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पे आप ये चीज तो लिख पाओगे, लेकिन ये कभी कांस्टेंट नहीं रहेगी। टेम्परेचर चेंज हुआ ये चेंज हो जाएगा। For grey body, for grey body ये हमेशा कांस्टेंट होता है इररिस्पेक्टिव ऑफ एनी टेम्परेचर, ठीक है। So for real body, okay, for real body की बात करें, रियल बॉडी के लिए बात करें तो alpha rho tau are not constant, just, ठीक है, are not constant, okay. So majority of जो फंडामेंटल लॉज दिए गए हैं that is for black body, ठीक है। ब्लैक बॉडी के लिए मेजॉरिटी ऑफ जो लॉज हैं, जितने एनालिसिस वाले जितने लॉज हैं, लाइक प्लैंक लॉ हो गया, स्टीफन बोल्ट्जमैन लॉ हो गया, मींस डिस्प्लेसमेंट लॉ हो गया, सारे जो है वो ब्लैक बॉडी को रेफरेंस मान करके दिया गया। उसके जो रिजल्ट्स हैं उसमें सर्टेन फैक्टर्स मल्टीप्लाई करा करके हम लोग ग्रे बॉडी एक्सेट्रा के लिए निकाल पाते हैं, ठीक है। हम लोग कई बार क्या करते हैं, जैसे कि एनालिसिस को सिंप्लीफाई करते हैं, बीई लेवल पे इतना क्रिटिकल तो हम कर नहीं सकते, और गेट में भी ऐसा कुछ हम लोगों को साइंटिफिक नहीं करना होता, नॉर्मल से क्वेश्चंस होते हैं जिसको टैकल करना होता है। तो कुछ रियल बॉडीज को हम लोग कई बार न्यूमेरिकल प्रॉब्लम से आप देखोगे रियल बॉडी को एज अ ग्रे बॉडी मान करके उसकी अल्फा को कांस्टेंट ऐसा लिया जाता है कि ठीक है उसका जो कुछ रियल बॉडी है मान लो ऐसा, और एज्यूम कर लिया कि उस रियल बॉडी का अल्फा जो है वो कांस्टेंट है, तो ऐसे केस में हम उसको क्या बोल देंगे कि भैया ये तो एक ग्रे बॉडी हो गई, क्योंकि अल्फा की कुछ वैल्यू हो गई पॉइंट सिक्स पॉइंट सेवन कुछ हो गया, वन नहीं वन होगा तो ब्लैक बॉडी हो जाएगी, है ना। और फिर वहां पर उसका एक constant value of alpha and rho and tau लेकर के उसको एज अ ग्रे बॉडी मान करके क्वेश्चन को टैकल किया जाता है। तो क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए कई बार आप देखोगे कि रियल बॉडी को एक ग्रे बॉडी मान करके with certain alpha rho and tau solve किया जाता है, बट इट डजेंट मीन कि रियल बॉडी एक ग्रे बॉडी होती है। आई बात समझ में सभी को, ठीक है। So this was about black body, white body and real body and grey body also, ठीक है। अब देखते हैं यहाँ पर कुछ फंडामेंटल टर्म्स, ठीक है। तो देखिए हमने देखा कि रेडिएशन जो है वो अभी तो आया, अभी जो प्रीवियस डिस्कशन किया हम लोगों ने उसमें किसी सोर्स से बॉडी पे जो रेडिएशन है वो आ रहा था, किसी सोर्स से बॉडी पे रेडिएशन आ रहा था। लेकिन जैसे कि मैंने बताया आपको भाई प्रोवोस्ट लॉ में कि किसी भी टेम्परेचर पे अगर कोई बॉडी होगी तो उस अगर वो टेम्परेचर जीरो केल्विन से यानी कि एब्सोल्यूट जीरो से ज़्यादा है तो वो रेडिएशन एमिट करेगी। तो इसी को अब चलिए डिस्कस करते हैं। तो अब देखते हैं एमिसिव पावर के बारे में। एमिसिव पावर होता है आपका radiation energy emitted by a surface per unit area per unit time. ठीक है, अब इसमें हम लोग दो टर्म्स देखते हैं, that is total emissive power and monochromatic emissive power. Total emissive power या emissive power is same thing, okay, and monochromatic power मैं आपको बताऊंगा क्या होता है मोनोक्रोमैटिक एमिसिव पावर। ठीक है, तो एमिसिव पावर की जब बात करते हैं तो हम लोग बात करते हैं radiation energy emitted by a surface. यहाँ एमिशन की बात हो रही है बिकॉज मैंने भी जैसे आपको प्रोवोस्ट लॉ में बताया कि कोई बॉडी अगर किसी टेम्परेचर पे होगी तो वो रेडिएशन एमिट करने वाली है, तो उसके एक यूनिट एरिया से एक यूनिट टाइम में कितना रेडिएशन निकल रहा है, that is the emissive power. ठीक है, तो जैसे कि हम लोग एक ब्लैक बॉडी के लिए बात करेंगे, है ना, जैसे कोई एक ब्लैक बॉडी मैं लेता हूँ तो ब्लैक बॉडी को हम मानते हैं, जो ब्लैक बॉडी जैसे कि है, जैसे कि सपोज कोई ब्लैक बॉडी है तो इसका ब्लैक बॉडी का जो सरफेस होता है that is a diffused surface. कैसा सरफेस है माना जाता है इसके लिए कि ये एक डिफ्यूज सरफेस है। डिफ्यूज सरफेस का मतलब ऐसा होता है बेटा कि ये जे-, किसके, इसके किसी पर्टिकुलर पॉइंट की अगर आप बात करो, किसी भी एक पॉइंट की बात कर लो बॉडी पे, तो वहां से अगर रेडिएशन निकल रहा होगा तो हर पॉसिबल डायरेक्शन में ये रेडिएशन एमिट कर रहा होगा। अब बोलोगे सर ब्लैक बॉडी तो अब्जॉर्ब करने वाली चीज होती है ना, ये एमिट करने वाली चीज कहाँ से हो गई? तो बेटा emission and reflection are two different things. <clears throat> आप यहाँ से रेडिएशन आई, टकराई, चले गई, ये रिफ्लेक्शन होता है। ठीक है, ये रिफ्लेक्शन होता है। रिफ्लेक्ट रिफ्लेक्ट ये नहीं करने वाली है बॉडी, ये पूरा का पूरा क्या करने वाली है, एब्जॉर्ब करने वाली है। लेकिन अगर ये एक पर्टिकुलर टेम्परेचर टी पर होगी, ठीक है, तो ये एक रेडिएशन एमिट भी करेगी, बिकॉज हमने बोला ना कोई भी बॉडी हो भैया, वो चाहे ब्लैक बॉडी हो चाहे कोई बॉडी हो, कोई भी बॉडी हो, अगर वो एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पर है तो डेफिनेटली वो क्या करेगी, वो रेडिएशन एमिट करेगी। ठीक है, रेडिएशन एमिट करेगी यहाँ से। तो उसके एक यूनिट एरिया से एक यूनिट टाइम में जितना रेडिएशन एमिट हो रहा होगा that will be the emissive power. ठीक है, तो यहाँ से हम लोग देख पा रहे हैं ब्लैक बॉडी के किसी भी पर्टिकुलर पॉइंट से जो रेडिएशन है वो सभी डायरेक्शंस में, सभी पॉसिबल डायरेक्शन में जाता है, सभी डायरेक्शन में रेडिएशन छोड़ता है। तो ऐसे सरफेस को क्या बोलते हैं, डिफ्यूज सरफेस। तो ब्लैक बॉडी का सरफेस कैसा होता है, एक डिफ्यूज्ड सरफेस होता है। ठीक है, तो ये हर पॉसिबल डायरेक्शन में रेडिएशन एमिट करेगा। नाउ जब बॉडी पर्टिकुलर टेम्परेचर पर होती है तो वो हर पॉसिबल, हर पॉसिबल वेवलेंथ की रेडिएशन एमिट करती है। वेवलेंथ की रेंज मैंने आपको बताया था, ये वाला, ये वाला मैंने आपको रेंज बताया था। तो हर पॉसिबल वेवलेंथ इस रेंज में जो भी होगा वो एमिट करेगा। ठीक है, तो इस पर्टिकुलर टेम्परेचर पर बच्चों वो हर पॉसिबल वेवलेंथ की रेडिएशन एमिट कर रहा होगा। तो सारे रेडिएशन जितने भी एमिट कर रहा है सारे को जोड़ दो, ठीक है, और देखो कि सारे को जोड़ने के बाद एक यूनिट एरिया से एक यूनिट टाइम में कितना रेडिएशन निकला। That is known as total radiation energy emitted by the surface per unit area per unit time in all possible direction. This is the total emissive power. आई बात समझ में? सो टोटल एमिसिव पावर की बात करते हैं। जैसे Total emissive power, okay, so this is total radiation energy, total radiation energy, energy emitted by the surface, by the surface, okay, per unit area, per unit area, per unit time, per unit area, per unit time in all possible directions. तो ये क्या आ गया आपके पास? ये आपके पास आ गया टोटल एमिसिव पावर। सारे पॉसिबल डायरेक्शन की बात कर दी है यहाँ पर हम लोगों ने, ठीक है। अब जब आप किसी पॉइंट से, अगर एक पॉइंट लो आप स्पेस में, छोटा सा एक एलिमेंटल एरिया ले लो, बहुत छोटा एरिया ले लो डी ए, तो यहाँ से सभी डायरेक्शंस में ऐसा रेडिएशन जा रहा है, ऑल पॉसिबल डायरेक्शन, सारे सारे सारे, यानी कि पॉइंट यहाँ से दिख रहा है ना, जैसे यहाँ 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 सारे डायरेक्शंस में, इन ऑल द डायरेक्शंस, पूरा जो थ्री डायमेंशनल स्पेस है हर तरफ हर दिशा में रेडिएशन जा रहा है। So if you want to consider all the direction, okay, और if you want to cover all the, uh, radiation, you can draw an imaginary hemisphere. एक, एक अर्धगोला यहाँ पर आप ड्रॉ कर सकते हो, हेमिस्फीयर यहाँ पर इस तरह से ड्रॉ कर सकते हो, like this, and this hemisphere will be enclosing all the radiation from this surface. Correct बात है। यहाँ से हर जो पॉसिबल डायरेक्शन है इस पॉइंट से, उसको अगर आप काउंट करोगे तो वहाँ से एक हेमिस्फीयर आप इस तरह से ड्रॉ कर सकते हो। तो इस टोटल एमिसिव पावर को हेमिस्फेरिकल एमिसिव पावर भी कहा जाता है, ठीक है। अब टोटल एमिसिव पावर को हम लोग कैपिटल ई से रिप्रेजेंट करते हैं। अब at the very beginning we talk about the black body only. तो अगर मैं यहाँ पर बोलूँगा एमिसिव पावर या अगर मैं टोटल एमिसिव पावर बोलूँगा आने वाले समय में, तो दोनों का मतलब सेम होगा, ठीक है। तो टोटल एमिसिव पावर और सिंपली आप एमिसिव पावर भी बोल सकते हो, ठीक है। टोटल एमिसिव पावर इसको हम लोग ई से रिप्रेजेंट करेंगे। So this is radiation energy per unit area per unit time. तो रेडिएशन एनर्जी है तो जूल पर यूनिट एरिया यानी कि metre square per unit time यानी कि सेकेंड, तो जूल पर सेकेंड बन जाएगा आपके पास वॉट, तो ये हो जाएगा वॉट पर मीटर स्क्वायर, ठीक है। अब हम लोग बात करेंगे ब्लैक बॉडी की, तो उसको लिखूंगे हम लोग ईबी। ईबी क्या आपके पास एमिसिव पावर या total emissive power, emissive power of a black body, of a black body, ठीक है। Emissive power of a black body आपके पास ये होता है, okay. Emissive power of a black body. So emissive power of a black body आपका ईबी हुआ। नाउ यहीं से इस emissive power of the black body के लिए हमारे पास एक फंडामेंटल लॉ है of the radiation heat transfer, that is known as Stefan Boltzmann law. Stefan Boltzmann law क्या कहता है कि जो आपका ब्लैक बॉडी है ब्लैक बॉडी का एमिसिव पावर उस ब्लैक बॉडी के एब्सोल्यूट टेम्परेचर के फोर्थ पावर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। This is Stefan, this is Stefan Boltzmann, Stefan Boltzmann law, this is your Stefan Boltzmann law. तो जो आपके पास एमिसिव पावर होता है ब्लैक बॉडी का, वो उसके एब्सोल्यूट टेम्परेचर के फोर्थ पावर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। जब आप इसको हटा सकते हो तो आपको एक कांस्टेंट मिलता है सिग्मा। ओके, सिग्मा को बोलते हैं स्टीफन बोल्ट्जमैन कांस्टेंट। ये आपके पास Stefan, okay, Boltzmann constant, okay, Stefan Boltzmann constant, constant इसकी वैल्यू होती है sigma is equal to 5.67 into ten raise to power minus eight watt per metre square into kelvin raise to power 4। ठीक है, तो ये आपके स्टीफन बोल्ट्जमैन कांस्टेंट की वैल्यू होती है and this is your Stefan Boltzmann law, this is your Stefan Boltzmann law. ठीक है, तो यहाँ से हम लोग टोटल एमिसिव पावर निकाल सकते हैं by using the, uh, Stefan Boltzmann law. और एक ग्रे सरफेस के लिए कैसे निकालेंगे that I will tell you. उसके पहले बात करते हैं मोनोक्रोमैटिक एमिसिव पावर। मोनोक्रोम यानी कि सिंगल कलर, जैसे कि लेजर लाइट आप खेले होगे बचपन में, ठीक है, अभी भी कई लोग कॉलेज वगैरह में यूज़ करते होंगे किसी पर्पस के लिए, प्रेजेंटेशन एक्सेट्रा देने के लिए, और भी बहुत से सेंसर एक्सेट्रा में यूज़ होता ही है। तो लेजर तो सबने देखा होगा, लेजर को हम लोग बोलते हैं मोनोक्रोमैटिक होता है, एक सिंगल कोई उसका कलर होता है, या तो ग्रीन होगा या तो रेड होगा या कोई भी दूसरा कोई भी सुटेबल कलर। ठीक है, तो मोनोक्रोम यानी कि सिंगल कलर की कोई भी चीज़ कैसे होगी, यानी कि अगर ऐसा हो रहा होगा डेफिनेटली तो उसमें जो भी वेव्स हैं उन सभी की जो वेव लेंथ है वो सेम होगी। ठीक है, तो अगर जो भी उसमें से वेव्स उस बॉडी में से एमिट हो रही है, if all the waves have same wavelength, if all the wavelength have, all the waves have same wavelength, तो उस कंडीशन में अगर उसमें कुछ कलर आपको दिखाई दे रहा है तो वो एक सिंगल कलर ही होगा, मल्टीपल कलर नहीं होंगे। जबकि जैसे सूरज से जो रोशनी मिल रही है हमारे पास, आप देखोगे उसमें बहुत सारे वेव्स होते हैं, है ना, कुछ हमारी धरती हमारे सरफेस तक पहुँच पाते हैं, कुछ को जो लेयर्स वगैरह है, हमारे ओजोन लेयर है, जो हमारा एटमोस्फियर है, कुछ उसमें कट ऑफ हो जाते हैं, कुछ यहाँ तक पहुँच पाते हैं। जैसे कि विजिबल लाइट जो हम लोग देखते हैं, जो विजिबल लाइट रहता है उसमें पूरा आपके पास स्पेक्ट्रम दिखाई देता है, यानी कि वैरायटी ऑफ वेवलेंथ होता है, है ना, आपको पूरा विबग्योर दिखाई देता है वहाँ पर। फिर आप लोगों को पता है कि फिर अल्ट्रावायलेट भी कुछ होता है, फिर आपको पता है कि इंफ्रारेड भी कुछ होता है। तो डिफरेंट डिफरेंट वेवलेंथ इन्वॉल्व होंगे तो कभी भी एक सिंगल कलर नहीं दिखाई देगा, मल्टीक्रोम होगा, मोनोक्रोम नहीं होगा। मोनोक्रोम का मतलब क्या होगा, एक सिंगल वेवलेंथ यानी कि एक सिंगल कलर। ओके, नाउ अगर कलर दिखा तो हर चीज़ का कोई कलर हो, विजिबल हो प्रॉपर, हम लोग उसकी कलर को हम लोग अपने ह्यूमन आई से आइडेंटिफाई कर पाए, ऐसा जरूरी नहीं है। ठीक है, ऐसा जरूरी नहीं है कि कलर आप अपनी आँखों से देख पाओ, हमारे आँख की भी कुछ कैपेसिटी होती है, कुछ हम देख पाते हैं, कुछ हम नहीं देख पाते। ठीक है, अब देखना क्या है, वो सब चीज़ों में नहीं जाएँगे। तो बात बस इतनी सी है कि मोनोक्रोमैटिक मतलब एक सिंगल वेवलेंथ। तो जैसे मैं बोला कोई particular wavelength, let us say ten S to power minus one micrometre, इस वेवलेंथ की बात किया कि इस वेवलेंथ की कितनी रेडिएशन निकल रही है इस बॉडी से। सो, एक पर्टिकुलर वेवलेंथ की रेडिएशन किसी बॉडी से किस मात्रा में निकल रही है, okay, from a unit area in a unit time, that is the monochromatic emissive power. So the radiation em-, energy emitted by a surface, okay, uh, of a particular wavelength from a unit area in a unit time is known as monochromatic emissive power. ठीक है, तो बात करेंगे अब मोनो, इसको नोट कर लेना सभी वीडियो को पॉज करके। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, मोनोक्रोमैटिक एमिसिव पावर देखते हैं। So monochromatic, monochromatic, okay, emissive power. तो जो मोनोक्रोमैटिक एमिसिव पावर है that is the radiation energy, okay, the radiation, radiation, the radiation, radiation energy emitted by the surface, emitted by the surface, by the surface, okay, per unit area, per unit <clears throat> area, per unit time at a certain, है ना, for a certain, for a certain, for a certain wavelength, या लैम्डा लिख देता हूँ, lambda is known as, is known as monochromatic, monochromatic emissive power. बड़ा आसान है, है ना। तो एक पर्टिकुलर वेवलेंथ की रेडिएशन बॉडी से किस मात्रा में निकल रही है उसके बारे में बात करेंगे। तो मोनोक्रोमैटिक एमिसिव पावर, एक पर्टिकुलर वेवलेंथ है ना, एक यूनिट एरिया से <clears throat> एक सेकंड में कितनी मात्रा में निकल रही है, बस वो देख लो, हो गया, बात खत्म। तो मोनोक्रोमैटिक एमिसिव पावर आप लोगों को मिल जाता है। ठीक है, इसको लिख-, इसको रिप्रेजेंट करते हैं हम लोग ई लैम्डा से, इसको रिप्रेजेंट करते हैं हम लोग ई लैम्डा से। नाउ ब्लैक बॉडी के लिए जब मोनोक्रोमैटिक एमिसिव पावर लिखेंगे तो वहां लिखेंगे E B lambda. Okay, so this is E lambda is what? E lambda is the monochromatic, is the monochromatic, monochromatic emissive power, emissive power. ठीक है, और जो आपके पास ई बी लैम्डा जैसे आप लिखते हो तो ये हो जाएगा आपके पास monochromatic, okay, monochromatic, monochromatic emissive power, emissive power of a black body, unit same, okay, unit same है इसकी, वॉट पर मीटर स्क्वायर, है ना, वॉट पर मीटर स्क्वायर। ठीक है, ये हो गया। तो ये हो गया आपके पास मोनोक्रोमैटिक एमिसिव पावर के बारे में। तो जनरली हम लोग इसको, अ, एक ब्लैक बॉडी के लिए देखेंगे। अब बात करते हैं, देखिएगा, अब देखिएगा क्या होता है।
हमारे पास जो रियल बॉडी होगी या कोई ग्रे सरफेस जैसे कि होगा, तो वहाँ पर उसकी जो एमिशन की क्षमता होगी वो सबसे, अ, मतलब, अ, अलग होगी ना, राइट। आपके पास ब्लैक बॉडी में जितनी हो रही है उतनी ज़्यादा तो नहीं होगी, उससे कुछ कम होगी। तो उस कंडीशन में हम लोग क्या करते हैं, कोई ग्रे सरफेस है सपोज, तो ग्रे सरफेस जो है वो ब्लैक बॉडी के कंपेयर में थोड़ा कम एमिट कर रहा होगा। सो that means जो बैड ब्लैक बॉडी है that has the highest emission, सबसे अधिक जो है एमिट करने की क्षमता किसी में है तो उसको बोलते हैं हम लोग ब्लैक बॉडी। तो ब्लैक बॉडी में एब्जॉर्ब करने की मात्रा भी अगर अच्छी खासी हाईएस्ट है तो एमिट करने की भी जो टेंडेंसी है वो सबसे हाईएस्ट है, ठीक है। तो अब इस पे बात करते हैं, नेक्स्ट टर्म देखते हैं बच्चों हम लोग एमिसिविटी। ओके, नेक्स्ट टर्म देखते हैं हम लोग एमिसिविटी। तो एमिसिविटी, ओके, एमिसिविटी, एमिसिविटी होता है आपके पास the emissive power divide by emissive power of the black body, ठीक है। So emissive power of the body at a particular temperature, जैसे सपोज आपके पास कोई बॉडी है उसका टेम्परेचर टी है, let us से टी इक्वल टू आपके पास है कुछ 600 केल्विन आपके पास है, ये आपकी बॉडी का अभी तत्काल अभी इंस्टेंट टेम्परेचर ये है आपका, ठीक है। तो आपकी बॉडी एक सर्टेन रेडिएशन एमिट कर रही होगी उस समय। अब उसी टेम्परेचर पे यानी कि 600 केल्विन पे मौजूद ब्लैक बॉडी कितना रेडिएशन एमिट करेगी, तो इन चीजों को कंपेयर कर देंगे तो हमको क्या मिल जाएगी उसकी एमिसिविटी। तो एमिसिविटी क्या है आपके पास, emissive power of the body, emissive power of body at temperature T divided by emissive power of a black body, black body, okay, emissive power of a black body at temperature T, ठीक है। तो यहाँ से, यहाँ से आप लोग किसी भी बॉडी के लिए जो एमिसिविटी है वो निकाल पाओगे, ठीक है, जो एमिसिविटी है वो निकाल पाओगे। Now for, for, for grey body बात करते हैं, फॉर अ ग्रे बॉडी जो एमिसिविटी होगा, जैसे कि उसका अल्फा कांस्टेंट है, उसका रो कांस्टेंट है, उसका टाउ कांस्टेंट है, तो उसकी जो एमिसिविटी भी होगी वो भी कांस्टेंट होती है। जबकि एक रियल बॉडी के लिए जो एमिसिव पावर होगा किसी टेम्परेचर पे कम, किसी टेम्परेचर पे ज़्यादा, ऐसा होता है, ठीक है। एमिसिव पावर जो है उसका बार-बार जो है फ्लक्चुएट होता रहता है, मतलब उसके लिए कोई यूनिफॉर्म ऐसा लॉ नहीं दे पाऊँगा। जैसे कि मैं स्टीफन बोल्ट्जमैन लॉ दे दिया आप लोगों को, उसमें जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ा रहे हो तो आप लोग का देखने को मिल रहा है ई जो है that is sigma into T raise to power four, तो मस्ट टेम्परेचर बढ़ाने पे एमिसिव पावर बढ़ ही रहा है। लेकिन उसमें रियल बॉडी में एक ऐसा कुछ प्रॉपर ट्रेंड नहीं होगा, फ्लक्चुएटिंग होगा काफ़ी उसका बिहेवियर जो है, अलग-अलग टेम्परेचर पे रैंडम रिस्पॉन्स होगा, कुछ ऐसा उसका फिक्स नहीं होगा, ठीक है। तो उसके लिए जो ये जो एप्सिलॉन है वो उसका कांस्टेंट नहीं होने वाला कभी, जो रेशियो है यहाँ पर, ये जो रेशियो है उसका कभी भी कांस्टेंट नहीं रहेगा।
बट अगर ग्रे बॉडी है वो यहाँ पर, तो उसका जो रिस्पॉन्स है वो एकदम फिक्स रहेगा। दैट मीन्स जो उसकी एमिसिविटी है that will be constant with respect to temperature. आप टेम्परेचर चेंज करते जाओ, ठीक है, ये जो, अ, रेशियो है, है ना, ये जो रेशियो है ये हमेशा फिक्स रहेगा। लेकिन एक रियल बॉडी के लिए जो रेशियो है ये फिक्स नहीं रहेगा कभी भी, कभी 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 कम हो जाएगा, कभी ज़्यादा हो जाएगा, कुछ भी हो सकता है। एक रैंडम सा आप लोगों को बिहेवियर देखने को मिलेगा। Okay, so for grey body just like alpha, rho, tau, that is absorptivity, reflectivity, transmissivity, emissivity will also be constant. So for grey body epsilon is what? Constant. एक कांस्टेंट वैल्यू होगी, जैसे 0.6 बोल दिया अगर हम, यानी कि 60%, तो हमेशा किसी भी टेम्परेचर के लिए वो 60% यानी कि 0.6 ही होगा, जबकि रियल बॉडी के लिए वो वेरी कर सकता है विथ रिस्पेक्ट टू टेम्परेचर। पक्की बात है। So for grey body E is constant, तो यहाँ हो जाएगा, sorry, epsilon is constant. So epsilon हो गया आपके पास E, that is for grey body, okay, divide by E B, that is for black body, okay, and this will be constant, okay. But for a real body, for a real body, for a real body जब आप बात करोगे तो फॉर अ रियल बॉडी बच्चों this ratio will not be constant, okay, is not constant, okay, ये टेम्परेचर के साथ वेरी करेगा एक रियल बॉडी में। तो एमिसिविटी जो होगी वो टेम्परेचर का फंक्शन हो जाएगी, अलग-अलग टेम्परेचर पे अलग-अलग एमिसिविटी आप लोगों को मिल रही होगी, ठीक है। नाउ अगर आप इसके डेफिनेशन पे देखें तो आप साफ-साफ समझ सकते हैं कि ब्लैक बॉडी के लिए क्या स्टोरी होने वाली है। तो अगर आप एक ब्लैक बॉडी की यहाँ पर बात करने लग जाओ तो for a black body, for a black body, for a black body you can clearly see emissive power of a black body divide by emissive power of the black body जाएगा। तो यहाँ से एमिसिविटी क्या हो जाएगा भैया आपका 1 हो जाएगा। एमिसिविटी क्या हो जाएगा, 1 हो जाएगा, ठीक है। एमिसिविटी क्या हो जाएगा, 1 हो जाएगा। तो किरचॉफ्स लॉ एक होता है, किरचॉफ्स लॉ में ये हम लोगों को बताया जाता है कि किसी भी ग्रे सरफेस के लिए, है ना, या ब्लैक सरफेस के लिए जो एब्जॉर्प्टिविटी होती है यानी कि अल्फा और जो एप्सिलॉन होता है यानी कि एमिसिविटी, दोनों का जो वैल्यू है वो एक समान होता है। So from Kirchhoff's law, okay, Kirchhoff's law, Kirchhoff's law ये कहता है आपका, किरचॉफ्स लॉ ये कहता है कि ये जो आपके टेम्परेचर, किसी पर्टिकुलर टेम्परेचर पर अगर कोई बॉडी है आपकी, है ना, यानी कि ग्रे बॉडी या ब्लैक बॉडी, तो उस कंडीशन में, उस कंडीशन में उनका जो अल्फा होगा और एप्सिलॉन होगा दोनों क्या होगा, बराबर होगा। Okay, for grey surface, for grey और ब्लैक सरफेस, है ना, ब्लैक सरफेस। तो इसका मतलब ये है, इसका मतलब ये है कि अगर अल्फा इक्वल टू 1 होता है ना ब्लैक बॉडी के लिए, है ना, तो उसका एप्सिलॉन भी क्या हो जाएगा, 1 हो जाएगा, ठीक है। ये क्या है, this is your black body, This is your black body, correct बात है, है ना, वो तो यहाँ से दिख भी रहा है, ये भी आपका वन ही आ गया फॉर्मूले में पुट करने के बाद, तो दोनों तो वन वन है। और ग्रे बॉडी के लिए जैसे कि बात किया फॉर एग्जांपल, जैसे कि आपके पास alpha is equal to point six है तो एप्सिलॉन भी क्या हो जाएगा, पॉइंट सिक्स हो जाएगा, ऐसा ग्रे बॉडी के लिए एग्जाम्पल के तौर पे बोला ना, इसको ऐसा कुछ याद रखने का नहीं कि पॉइंट सिक्स ही होता है, ठीक है। तो ये इस तरह से आप लोगों की जो अल्फा और एप्सिलॉन है वो हमेशा बराबर होंगे एक दूसरे के, और दोनों जो होंगे टेम्परेचर के साथ कांस्टेंट रहेंगे। रियल बॉडी के केस में ये चीज़ वेरी कर सकती है, रियल बॉडी के केस में ये चीज़ वेरी कर सकती है। कुछ कुछ क्वेश्चन में कभी-कभी कंफ्यूज करने के लिए आपको अल्फा और एप्सिलॉन जो है वो अलग-अलग दे दिया जाता है, ठीक है, but that is nothing, easily आप लोग उसको टैकल कर सकते हो, ठीक है। बट थ्योरेटिकली बात करें तो अल्फा और एप्सिलॉन जो है एज पर किरचॉफ्स लॉ वो हमेशा बराबर रहते हैं, ठीक है। तो ये था आप लोगों की एमिसिविटी के बारे में और एमिसिव पावर के बारे में। नाउ यहाँ पर मैं जैसे मैंने बताया कि एक पर्टिकुलर बॉडी से, एक पर्टिकुलर बॉडी से डिफरेंट डिफरेंट वेवलेंथ वाली वेव्स जो है वो एमिट हो रही होती हैं, है ना, जब वो किसी पर्टिकुलर टेम्परेचर पर होता है। तो अगर हम लोग सारे रेडिएशन को जोड़ लें तो वो आपको जो मिलेगा that is total emissive power. और अगर एक पर्टिकुलर रेडिएशन की बात करें, यानी कि एक पर्टिकुलर वेवलेंथ की बात करें, तो जो एमिसिव पावर मिलेगी that is known as the monochromatic emissive power. तो अलग-अलग वे, अलग-अलग पर्टिक-, अलग-अलग वेवलेंथ की जो रेडिएशन है उसकी मात्रा क्या-क्या होनी चाहिए, इस चीज़ को, इस चीज़ को, अ, मॉडल करने के लिए एक लॉ जो आया था which is very fundamental law of thermal radiation और radiation you can say, that is Planck's law. तो प्लैंक्स लॉ यहाँ पर देखते हैं हम लोग, और जो स्पेक्ट्रल डिस्ट्रीब्यूशन होता है उसको समझते हैं। फिर आप लोग को मैं Wien's displacement law, Wien's law, ये सब आप लोग को बताऊंगा। ओके, तो प्लैंक्स लॉ जो है, प्लैंक्स लॉ बात करता है आप लोग की ब्लैक बॉडी के बारे में, ठीक है, और ये बताता है कि डिफरेंट डिफरेंट वेवलेंथ की जो रेडिएशंस हैं उनकी एमिसिव पावर क्या होगी, यानी कि बात करता है मोनोक्रोमैटिक एमिसिव पावर के लिए। नाउ यहाँ पर ये मोनोक्रोमैटिक एमिसिव पावर को एक्सप्रेस करता है as a function of the wavelength and the temperature, as function of the wavelength lambda and the temperature T. और यहाँ पर फिर एक ग्राफ प्लॉट किया जाता है between the EB lambda, that is the monochromatic emissive power, and the wavelength, that is lambda. Now here, यहाँ पर जो मोनोक्रोमैटिक एमिसिव पावर को एक्सप्रेस करने का तरीका है that is bit different. यहाँ पर मोनोक्रोमैटिक एमिसिव पावर को हम लोग एक्सप्रेस कर रहे हैं पर यूनिट वेवलेंथ। तो एक यूनिट लेंथ, एक यूनिट वेवलेंथ के लिए मोनोक्रोमैटिक एमिसिव पावर कितनी है ये हम लोग यहाँ से देख रहे हैं। तो ये आप लोग यहाँ देख सकते हो वॉट पर मीटर स्क्वायर माइक्रोमीटर, इसको आप माइक्रोमीटर को मीटर में भी कन्वर्ट कर सकते हो, डजेंट मैटर। तो ये आप अगर इसको मीटर में कन्वर्ट कर दोगे तो ऐसा भी लिख सकते हो वॉट पर मीटर क्यूब, इस तरह से। तो ये स्पेक्ट्रल डिस्ट्रीब्यूशन आप लोग को देखने को मिलेगा। तो एक पर्टिकुलर वेवलेंथ की के लिए एमिसिव पावर कितनी है, एक यूनिट वेवलेंथ के लिए एमिसिव पावर कितनी है, वो यहाँ पर हम लोग एक्सप्रेस कर रहे हैं, ठीक है। सो एक यूनिट वेवलेंथ के लिए जो एमिसिव पावर है, ठीक है, वो यहाँ पर हम लोगों ने लिखा monochromatic emissive power for a unit length, उसको इस एक्सिस पे लिया है और इस एक्सिस पे हम लोगों ने वेवलेंथ को लिया है। तो this is the spectral distribution, और इसका जो इक्वेशन यहाँ पर दिया जाता है that is the Planck's law.
Planck's law ये है आपके पास, इसको आप देख सकते हैं C one lambda raise to power minus five upon e raise to power C two upon lambda T minus one. यहाँ सी वन सी टू जो है वो दो कॉन्स्टेंट्स हैं, इनकी वैल्यूज आप देख सकते हैं, इसको याद रखना होगा आपको। Three point seven four into ten power minus sixteen watt metre square and C two is equal to one point four three eight into ten power minus two metre kelvin. ये आप लोगों के पास वैल्यूज हैं। नाउ अब इस लॉ में हम जानते हैं कि अगर कोई पर्टिकुलर ब्लैक बॉडी जो है, अगर वो टी टेम्परेचर पे है तो वो जीरो से लेकर के इनफाइनाइट तक की वेवलेंथ जो है वो शो करती है। उसमें डिफरेंट वेव्स निकल रही होती है जिनकी वेवलेंथ जीरो से लेकर के इनफाइनाइट की वैल्यू तक होती है। Now from this expression you can see that at zero and at infinite the emissive power okay will be zero. अगर वेव, अगर आप एक ऐसे, अ, वेव की बात जिसकी वेवलेंथ जीरो है, तो ऐसा तो एक्चुअली फिजिबल नहीं है। अगर वे, कोई वेव होगी तो उसकी पर्टिकुलर कोई वेवलेंथ होगी, बट ठीक है, अगर आप ऐसे, अ, एक थ्योरेटिकली बात करो कि वेवलेंथ की वैल्यू जीरो है, तो उस कंडीशन में ऐसे वेव की जिसकी वेवलेंथ जीरो है उसकी मोनोक्रोमैटिक एमिसिव पावर क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। तो इस ग्राफ में यहाँ पर लैम्डा इक्वल टू आपको जीरो दिख रहा है, तो यहाँ पर जो कर्व है उसकी वैल्यू क्या है, जीरो है। तो एक पर्टिकुलर ब्लैक बॉडी जो एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पे है उसका हम यहाँ पर एनालिसिस करने वाले हैं। चलिए उसको डिटेल में देखते हैं आप, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने आपको बताया कि जीरो से लेके इन्फाइनाइट तक हम लोग का लैम्डा जाने वाला है, और अगर लैम्डा इक्वल टू जीरो या लैम्डा इक्वल टू इन्फाइनाइट आप पुट करते हो तो आप देखोगे कि ऐसी कोई भी रेडिएशन बॉडी से नहीं निकल रही होगी जिसका एग्जैक्टली वेवलेंथ की वैल्यू जीरो या एग्जैक्टली इन्फाइनाइट हो। तो ये जीरो तो यहाँ पर दिख रहा है, इन्फाइनाइट काफी दूर होगा। तो ये जो कर्व है, ये जो कर्व है ये जाके टच कर देगा लैम्डा एक्सिस को एट इनफाइनाइट। नाउ यहाँ पर नंबर ऑफ कर्व दिख रहे हैं। तो जैसे कि मैंने बात किया, मैंने ब्लैक बॉडी ली है एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पे, ठीक है। तो ये एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पे मौजूद ब्लैक बॉडी का स्पेक्ट्रल डिस्ट्रीब्यूशन है, ठीक है। जो नीचे कर्व है वो लोअर टेम्परेचर को शो कर रहा है, ऊपर वाले कर्व हायर टेम्परेचर पे मौजूद ब्लैक बॉडीज की बात कर रहे हैं, ठीक है। सो अलग-अलग टेम्परेचर्स के लिए अलग-अलग कर्व मुझे यहाँ पर मिल रहे हैं, ठीक है। Let us say this is T one, T two, T three, T four, इस तरह से। तो टेम्परेचर इंक्रीज करने पे कर्व आपका ऊपर की तरफ आप लोगों को मिल रहा है। नाउ आप देख सकते हो कि एक पर्टिकुलर टेम्परेचर, जैसे कि टी वन की बात किया मैं, है ना, टी वन की बात किया, तो टी वन टेम्परेचर पे जो ब्लैक बॉडी मौजूद है तो उसमें आप देखते जाओ वेवलेंथ अलग अलग है, इस तरफ लोअर वेवलेंथ है, इस तरफ हायर वेवलेंथ है, ऑब्वियसली बात है। तो जैसे कि कोई पर्टिकुलर वेवलेंथ चूज करते हैं, जैसे कि यहाँ पर कोई रैंडमली वेवलेंथ चूज करते हैं, तो इसके लिए इतनी एमिसिव पावर आप लोगों को मिल रही है। अब आप देख रहे हो जैसे जैसे आप अलग-अलग लैम्डास चूज करते जा रहे हो, अलग-अलग वेव्स को सिलेक्ट करते जा रहे हो, अलग-अलग वेव्स मीन्स अलग-अलग वेवलेंथ को जैसे जैसे चूज करते जा रहे हो, आप देख रहे हो किसी की एमिशन कम है, किसी पर्टिकुलर वेवलेंथ वाली वेव की एमिशन ज्यादा है, ठीक है। तो मैं वेवलेंथ बोलूंगा तो मतलब मैं किसी वेव की बात कर रहा हूं, तो एक पर्टिकुलर वेवलेंथ की एमिशन कम है, दूसरे की ज्यादा है। तो आप देख पा रहे हो जैसे जैसे आप इनिशियली वेवलेंथ को इंक्रीज कर रहे हो, that is higher wavelength वाली वेव्स की बात जैसे जैसे कर रहे हो, तो आप देखते जा रहे हो कि एमिसिव पावर जो है वो बढ़ती जा रही है। सो इनिशियली जो एमिसिव पावर है, मोनोक्रोमेटिक एमिसिव पावर जो है वो इंक्रीज हो रहा है। So if you are looking for the waves of higher wavelength, you will see that the emissive power will be increasing. तो इनिशियली जब आप जीरो से स्टार्ट की तो जीरो पे तो एमिसिव पावर जीरो है। जब जैसे जैसे आप हायर वेवलेंथ वाली वेव्स की बात करना चालू करोगे, यानी कि इस ग्राफ में आगे की तरफ बढ़ते जाओगे, you will see that the monochromatic emissive power those, uh, for those waves will be increasing, right. अब बढ़ते बढ़ते आपने ये कोई वेव सेलेक्ट करी, फिर कोई दूसरी वेव सेलेक्ट करी, फिर कोई दूसरी वेव सेलेक्ट करी, ऐसे करते करते आप एक ऐसी वेवलेंथ पे पहुंच गए, एक ऐसी वेव यानी कि एक ऐसी वेवलेंथ पे पहुंच गए जिसकी monochromatic emissive power E B lambda for the black body is highest. तो इस वेवलेंथ को बोलते हैं लैम्डा मैक्स। तो लैम्डा मैक्स क्या है? लैम्डा मैक्स वेवलेंथ की वो वैल्यू, यानी कि उस वेव की बात की जा रही है यहाँ पर जिसकी एमिसिव पावर सबसे ज्यादा, यानी कि जो सबसे ज्यादा मात्रा में एमिट हो रहा है बॉडी से, ठीक है। तो आपके पास जो ब्लैक बॉडी है एक पर्टिकुलर टेम्परेचर टी वन पे, उस पे नंबर ऑफ वेव्स निकल रही होंगी, लेकिन ये जो वेव है लैम्डा से ही उसको आइडेंटिफाई कर पाएंगे, उसके वेवलेंथ से उस वेव को आइडेंटिफाई करेंगे। तो ये जो वेव है लैम्डा मैक्स जिसकी वेवलेंथ है, इस पे जो उस एमिसिव पावर है वो हाईएस्ट है, यानी कि ये वेव सबसे ज्यादा मात्रा में निकल रही है, बाकी भी निकल रहे हैं लेकिन सबसे ज्यादा मात्रा में ये निकल रहा है, ठीक है। So this is known as E B lambda max. तो ई बी लैम्डा मैक्स यानी कि लैम्डा मैक्स जो है वो उस वेव की वेवलेंथ है जो सबसे ज्यादा मात्रा में एमिट हो रही है। आई बात समझ में? इसमें से बहुत सारे वेव्स निकल रहे हैं जीरो से लेकर इनफाइनाइट तक, लेकिन लैम्डा मैक्स क्या चीज है? लैम्डा मैक्स उस वेव की वेवलेंथ है जो सबसे ज्यादा मात्रा में एमिट हो रही है। That's why the emissive power for this wave will be highest. So lambda max is the wavelength corresponding to the maximum emissive power. जैसे जैसे आप इस ग्राफ में आगे जाओगे, हायर टेम्परेचर लोगे, तो आप देखोगे ट्रेंड सेम है, पहले इंक्रीज होगा, मैक्सिमम पहुंचेगा, देन डिक्रीज होगा, लेकिन जो पीक पॉइंट है जहां पर आपको लैम्डा मैक्स मिल रहा है वो शिफ्ट करते जा रहा है इस तरफ, वो इस तरफ शिफ्ट करते जा रहा है। तो ऐसे हर एक टेम्परेचर पे जो मुझे पीक पॉइंट मिल रहा है इस ग्राफ के, उसको मैं लोकेट करके इस तरह से ड्रॉ भी कर सकता हूँ, ज्वाइन भी कर सकता हूँ। तो आप देख पाओगे कि इस कर्व का जो पीक पॉइंट है ऑन इंक्रीजिंग द टेम्परेचर वो लेफ्ट साइड में, यानी कि इस, अ, स्पेक्ट्रल डिस्ट्रीब्यूशन वाले एक्सिस की तरफ शिफ्ट करता जा रहा है। Okay, so this, this peak point is shifting towards left on increasing the temperature. ठीक है, अगर आप टेम्परेचर बढ़ाते हो तो आपको फिर एक नया ग्राफ मिलेगा, ठीक है, लेकिन उस ग्राफ का जो पीक पॉइंट है वो पहले के कंपेयर में थोड़ा लेफ्ट साइड होगा, है ना। नाउ वापस आते हैं, तो यहां से अब देखो, अब देखो आपके पास ये जो ग्रा-, ये जो इक्वेशन है, ठीक है, इसमें मान लीजिए आपके पास जो लैम्डा है यानी बहुत ज्यादा है, इस तरफ है लैम्डा, हायर वैल्यूज इस तरफ होंगी, लोअर वैल्यूज इस तरफ होंगी। So for higher value of lambda, यानी कि बहुत लार्ज वेवलेंथ वाली रेडिएशंस की बात करोगे अगर, तो उस केस में लैम्डा इंटू टी का जो प्रोडक्ट होगा that will be very high, right. अगर हायर वेवलेंथ की बात करेंगे तो लैम्डा इंटू टी ये जो प्रोडक्ट होगा काफी ज्यादा होगा। तो अगर लैम्डा इंटू टी बहुत ज्यादा होगा तो C two upon lambda into T this will be very small as compare to one. तो उस कंडीशन में फॉर लॉन्ग वेवलेंथ बोल रहे हैं हम लोग, for long wavelength, for long wavelength या for waves with long wavelength, जैसा भी आप बोलना चाहो, हम लोग इस एक्सप्रेशन को इस फॉर्म में डिडक्ट कर सकते हैं, ठीक है। इसको बोलते हैं Rayleigh Jeans law. So Rayleigh Jeans law is nothing but an outcome of Planck's law, ठीक है। रेलाई जीन ने इस चीज की बात की थी, तो रेलाई जीन लॉ इसको हम लोग कहेंगे, ऑब्वियसली बात है, साइंटिस्ट का नाम है ये इसके, ठीक है। तो ये किसके लिए होगा, ये होगा for longer wavelength. Long wavelength होगा तो लैम्डा इंटू टी बड़ा हो जाएगा काफी, तो ये जो फैक्टर है C two upon, uh, lambda into T ये बहुत कम आएगा वन के कंपेयर में। तो इस कंडीशन में हम लोग इसको इस फॉर्म में लिख सकते हैं, ठीक है। आपको करना कुछ नहीं है, इसको जस्ट आप लोगों को एक्सपैंड करना है, इसको जस्ट आप लोगों को एक्सपैंड करना है, ओके। जो ई की ई रेस्ट पावर एक्स का जो एक्सपेंशन होता है उसको जस्ट आप लोग लिखोगे ये आ जाएगा, ठीक है। उतना डिटेल में जानने की नीड नहीं, आप चाहो तो सिंपली लिख भी सकते हो, ठीक है। अगर आप लोगों को लिखना है तो डायरेक्टली लिख सकते हो, नहीं तो याद भी रख सकते हो, ठीक है। जस्ट ये टर्म जो है वो बहुत छोटा है तो इसको हम लोग इस फॉर्म में लिखते हैं। सो फॉर लॉन्गर वेवलेंथ्स हम लोगों को प्लैंक्स लॉ से एक नया कंक्लूजन मिलता है, that is known as Rayleigh Jeans law, C one into T upon C two into lambda raise to power four, ठीक है। नाउ अगर आप लोग बात करो, अगर आप लोग बात करो शॉर्टर वेवलेंथ की, तो लैम्डा छोटा होगा, लैम्डा इंटू टी भी फिर छोटा हो जाएगा। तो अगर लैम्डा इंटू टी छोटा होगा तो किसकी बात हो रही है, शॉर्ट वेवलेंथ की बात हो रही है, शॉर्ट वेवलेंथ की बात हो रही है। सो फॉर शॉर्ट वेवलेंथ ये टर्म छोटा होगा तो C two by lambda into T ये क्या हो जाएगा, बड़ा होगा वन के कंपेयर में। तो उस कम, उस कंडीशन में सेम ये जो कंक्लूजन है इसको यहाँ पुट कर दो। अगर ये टर्म बहुत बड़ा है तो e raised to power this much will be very high, तो इस माइनस वन से कुछ फर्क नहीं पड़ने वाला, तो माइनस वन को नेग्लेक्ट कर दोगे, माइनस वन को नेग्लेक्ट कर दोगे तो ये निकल आएगा आप लोगों के पास, इसको बोलते हैं Wien's law. This is known as Wien's law and this is for the short wavelengths. For short wavelengths you will be using Wien's law, ठीक है। नाउ जैसा कि मैंने आपको बताया कि किसी भी पर्टिकुलर टेम्परेचर पे जो स्पेक्ट्रल डिस्ट्रीब्यूशन है फॉर द ब्लैक बॉडी, उसका ट्रेंड कुछ इस प्रकार है कि पहले तो, अ, मोनोक्रोमैटिक एमिसिव पावर बढ़ेगी, ईबी लैम्डा इंक्रीज होता है, मैक्सिमम पे पहुँचता है, देन फिर डिक्रीज होना चालू होता है। तो यहाँ पर कहाँ क्या मिलता है, एक पीक पॉइंट मिलता है। पीक पॉइंट पे आप देख सकते हो जो वेवलेंथ है that is lambda max. Lambda max उस वेव की वेवलेंथ है बच्चों जिस वेव की जो एमिशन है सबसे ज्यादा मात्रा में हो रही है। दिस वे-, दिस पर्टिकुलर वेव जिसको मैं उसके वेवलेंथ से आइडेंटिफाई करूँगा, ये सबसे ज्यादा मात्रा में निकल, आई बात समझ में? तो ये जो पॉइंट है, पीक पॉइंट है इस स्पेक्ट्रल डिस्ट्रीब्यूशन का एट अ पर्टिकुलर टेम्परेचर, जैसे जैसे आप हायर टेम्परेचर पे जाते जाते हो आप देखते हो कि लेफ्ट की तरफ शिफ्ट हो रहा है। तो ये क्योंकि मैक्सिमम है, क्योंकि ये मैक्सिमम है इस कर्व का, है ना, इस कर्व का मैक्सिमम पॉइंट है। तो अगर आप इसको एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पे किसी भी पॉइंट को अगर आप लोग क्या करते हो, <clears throat> डिफरेंट इस पॉइंट को निकालना चाहते हो तो आप क्या करना चाहोगे, ई बी लैम्डा को आप लैम्डा के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करना चाहोगे। इसको डिफरेंशिएट कर दोगे विथ रिस्पेक्ट टू लैम्डा तो आपको मैक्सिमम मिल जाएगा इस पॉइंट का, इस ग्राफ का मैक्सिमम पॉइंट मिल जाएगा, ठीक है। तो इस इक्वेशन को सॉल्व करके आप लोगों को ये जो शिफ्ट हो रहा है पॉइंट, ठीक है, इनका एक इक्वेशन मिल सकता है। So if you join all the points you will get a curve like this, ठीक है। और यहां से समझ आता है कि लैम्डा मैक्स, लैम्डा मैक्स और जो टेम्परेचर टी है उसका प्रोडक्ट हमेशा कांस्टेंट होता है, and on increasing the temperature ये जो पीक पॉइंट होता है वो लेफ्ट की तरफ शिफ्ट हो रहा होता है। तो ये बात जो करता है उस लॉ को बोलते हैं हम लोग Wien's displacement law. Okay, so Wien's law is different, ये विन्स लॉ है, Wien's displacement law. Wien's displacement law क्या बोल रहा है कि जो लैम्डा मैक्स है, लैम्डा मैक्स समझ आ गया आपको, जिस, जिस वेवलेंथ की एमिसिव पावर सबसे ज्यादा होती है, ठीक है, लैम्डा मैक्स कहते हैं उसको, ठीक है, इनटू द टेम्परेचर, बॉडी जिस टेम्परेचर पे है, ये जो प्रोडक्ट है ये हमेशा कांस्टेंट होगा। तो यहां से आप देख सकते हो लैम्डा मैक्स जो है दैट is, अगर ये कांस्टेंट है तो उसको लिख सकता है inversely proportional to absolute temperature T. तो जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ाते जाओगे, जैसे टेम्परेचर बढ़ाते जाओगे वैसे वैसे ये कम होते जाएगा, यानी कि आपको मैक्सिमम एमिशन किसके लिए मिल रहा होगा, फॉर शॉर्टर वेवलेंथ्स, है ना, फॉर शॉर्टर वेवलेंथ्स। आप देखोगे जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ा रहे हो आपको मैक्सिमम एमिशन किसके लिए मिल रहा है, शॉर्टर वेवलेंथ्स के लिए मिल रहा है। तो जो वेव जिसका एमिसिव पावर सबसे ज्यादा होगा एक्चुअल में उसकी वेवलेंथ कम होगी जैसे ही आप टेम्परेचर बढ़ाना चालू करते हो। तो जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ाते जाओगे जो रेडिएशन सबसे ज्यादा मात्रा में निकल रहा होगा ना, उसकी वेवलेंथ एक्चुअली में क्या होगी, कम हुआ करेगी। Okay, this is the concept. Okay, this is the concept. Now this is the Wien's displacement law, lambda max into T is equal to 2.898 into 10 to the power minus 3 meter Kelvin, ठीक है। This is Wien's displacement law, valid for any black body. तो अगर आप किसी चीज को ब्लैक बॉडी मान लेते हो तो उसमें Wien's displacement law आप इजीली लगा सकते हो। आई बात समझ में? चलिए अब यहां से लैम्डा मैक्स हम लोग को मिल सकता है बॉडी के लिए किसी भी पर्टिकुलर टेम्परेचर पर। अब उस लैम्डा मैक्स को उठा करके अगर मैं पुट कर दूं ऊपर प्लैंक्स लॉ में, है ना, यानी कि lambda equal to lambda max जो मुझे मिला है वो मैं पुट कर दूं यहां पर, तो मुझे मिल जाएगा maximum emissive power of a black body, of a black body, है ना, ऑफ अ ब्लैक बॉडी। मुझे जो ब्लैक बॉडी है उसका मैक्सिमम एमिसिव पावर मिल जाएगा, मैक्सिमम एमिसिव पावर मिल जाएगा यहाँ पर, ठीक है, मैक्सिमम एमिसिव पावर यहाँ पर मिल जाएगा। नाउ क्योंकि ये स्पेक्ट्रल डिस्ट्रीब्यूशन है, बेसिकली ये एक स्पेक्ट्रल डिस्ट्रीब्यूशन है, तो हम लोगों ने पर यूनिट वेवलेंथ की बात की है, तो यहाँ पर वॉट पर मीटर क्यूब आ जाएगा, दैट्स इट, ठीक है, वॉट पर मीटर क्यूब आ जाएगा क्योंकि पर यूनिट वेवलेंथ के लिए हम लोग देख रहे हैं। तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है, इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि जो ई लैम्डा मैक्स आ रहा है that is C three into ten power five, जहां सी थ्री की वैल्यू ये रही आपके सामने, आप देख सकते हैं डायरेक्टली। ये क्या कह रहा है कि जो मैक्सिमम एमिसिव पावर होगी, जो मैक्सिमम एमिसिव पावर है ब्लैक बॉडी की, वो T raise to power four नहीं, T raise to power five के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। देखो तो ना यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है, यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। तो ई लैम्डा मैक्स जो है, okay, that is directly proportional to T raise to power five. तो जो मैक्सिमम एमिसिव पावर है वो जो है T raise to power five के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है। जबकि आप स्टीफन बोल्ट्जमैन लॉ देखोगे तो आप लोगों को दिखाई देगा कि T raise to power four की होती है, लेकिन वो टोटल एमिसिव पावर है, वो टोटल एमिसिव पावर है। This is the maximum emissive power. तो मैक्सिमम एमिसिव पावर जो है एक पर्टिकुलर लैम्डा पे होगी, लैम्डा मैक्स पे, पक्की बात है। तो मैक्सिमम एमिसिव पावर एक पर्टिकुलर वेवलेंथ पे मैक्सिमम एमिसिव पावर मिल रही होगी। आई बात समझ में? यहाँ बात टेम्परेचर की नहीं है, यहाँ बात वेवलेंथ की है। तो एक पर्टिकुलर लैम्डा पे, lambda equal to lambda max पे आपको एमिसिव पावर मैक्सिमम मिलती है, है ना। तो maximum emissive power is directly proportional to T raise to power five, ठीक है, okay. C two C three जो है उसकी वैल्यू ये है आपके पास one point two eight seven into ten power minus five watt per metre cube kelvin raise to power five. तो यहाँ से इसको पुट करोगे, ठीक है, सारी चीजें आप लोग इजिली इसको सॉल्व कर सकते हो, <coughs> ठीक है, ओके। नाउ ये जो स्पेक्ट्रल डिस्ट्रीब्यूशन है, है ना, जो स्पेक्ट्रल डिस्ट्रीब्यूशन है आप देख सकते हो, ये जो स्पेक्ट्रल डिस्ट्रीब्यूशन है ये आपके पास क्या है, this is watt per metre cube, this is watt per metre cube, ठीक है, या फिर अगर माइक्रोमीटर लिखना चाहो तो watt per metre square micrometre, ये है आपके पास। अगर मैं यहाँ पर एक छोटा सा कोई एलिमेंट ले लूँ, है ना, जस्ट इसको रिमूव करते हैं, पहले तो इसको रिमूव करते हैं, ये गया, ठीक है। जैसे मैं यहाँ पर एक छोटा सा एलिमेंट ले दूँ, कोई छोटा सा एलिमेंट ले दूँ यहाँ से, ठीक है, तो ये हो गया, एक एलिमेंटल स्ट्रिप लिया इस ग्राफ के नीचे मैंने, ये हो गया डी लैम्डा, ठीक है, और इसके करस्पॉन्डिंग जो एमिसिव पावर है let us say that is E B lambda, है ना। तो ये है आपके पास माइक्रोमीटर में, ये क्या हो जाएगा, ये माइक्रोमीटर में है, और ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपके पास watt per metre square micrometre या वॉट पर मीटर क्यूब, जैसा भी लिखना चाहो, ठीक है। अब यहाँ से, यहाँ से क्या, इस एलिमेंट का जो एरिया होगा डी ए, बच्चों ये क्या हो जाएगा, E B lambda into D lambda, right, ये हो गया, है ना, ये हो गया आपका। नाउ अगर मैं, ये क्या है भाई, ये एक पर्टिकुलर वेवलेंथ पे जो एमिशन मिल रहा है वो है, है ना, एक पर्टिकुलर वेवलेंथ, एक पर्टिकुलर वेवलेंथ लैम्डा पर जो एमिशन मिल रहा है वो है ये ई बी लैम्डा, ठीक है। तो अगर मैं ये जानता हूं कि ई बी लैम्डा किस तरह से वेरी करता है, ये देखो, है ना, अगर मैं इसको जो इंटायर रेंज है ऑफ वेवलेंथ तक के लिए इंटीग्रेट कर दूं, इस एलिमेंट को, इस एलिमेंटल स्ट्रिप को मैं यहां से लेके, लेके लैम्डा इक्वल टू जीरो से लैम्डा इक्वल टू इन्फिनाइट तक मूव कर सकता हूं। तो अगर मैं इसको इंटीग्रेट कर देता हूं, so I will get the area under this graph at a particular temperature. So at a certain, at a certain T, T for temperature, अगर मैं इसको इंटीग्रेट कर दूं, किसको, E B lambda Okay, E B lambda into D lambda, कहां से कहां तक, integration from lambda equal to zero to lambda equal to infinite. तो इस पर्टिकुलर टेम्परेचर पे इसने टोटल कितना रेडिएशन दिया पर यूनिट एरिया पर टाइम, वो मिल जाएगा। आई बात समझ में? इसका एलिमेंट का एरिया क्या है भैया आपके पास, E B lambda into D lambda. इसकी यूनिट निकाल के देख लो क्या आ रहा है, वॉट पर मीटर स्क्वायर, ये आ रहा है वॉट पर मीटर स्क्वायर, ठीक है। नाउ अगर मैं इसको पूरे के पूरे ग्राफ के लिए निकाल दूं एट अ पर्टिकुलर टेम्परेचर, जैसे कि पर्पल कलर का ग्राफ दिख रहा होगा, इसके नीचे जितना एरिया है पूरा कवर कर दूं तो मुझे क्या मिल जाएगा, मुझे इस पर्टिकुलर टेम्परेचर पे टोटल कितना रेडिएशन एमिट हुआ वो मिल जाएगा, ठीक है। लैम्डा वेवलेंथ पे तो ई बी लैम्डा हो रहा है, तो लैम्डा इक्वल टू जीरो से लेकर के लैम्डा इक्वल टू इन्फाइनाइट तक जितना रेडिएशन निकला है सारे ई बी लैम्डा को मैं जोड़ दूंगा तो टोटल उसमें से कितना रेडिएशन निकला वो पता चल जाएगा। यानी कि मुझे क्या मिल जाएगा, ई बी मिल जाएगा। That is the emissive, total emissive power of the black body. हर एक वेवलेंथ का अपना एक एमिशन है, सारे को जोड़ दोगे तो टोटल एमिशन मिल जाएगा, तो total emissive power of the black body मुझे मिल जाएगा। एंड यहीं से इंटीग्रेशन करने पर ही क्या आता है, स्टीफन बोल्ट्जमैन लॉ आता है। ये बराबर होगा आपके sigma into T raise to power four के। Okay, that is your Stefan Boltzmann law, ठीक है। और यहां से इसकी जो यूनिट आएगी that is watt per metre square. ये हो गया आपका पूरा, ठीक है। तो प्लैंक्स लॉ को ही आप लोग, प्लैंक्स लॉ से जो आपको स्पेक्ट्रल डिस्ट्रीब्यूशन मिल रहा है उसको अगर आप लोग इंटीग्रेट कर देते हो तो आपको क्या मिलता है, टोटल एमिसिव पावर। तो यहां से आप क्या कंक्लूड कर सकते हो statement that the area under the spectral distribution, this is your spectral distribution, okay, so area under this graph, area under the spectral distribution is equal to the total emissive power. Okay, लिख सकते हो area under spectral, spectral distribution, distribution is equal to total emissive power. Okay, total emissive power होता है, ठीक है, is equal to total emissive power आपका होता है। क्लियर बात है? तो यहां पर हम लोगों ने पूरा एमिसिव पावर एक्सेट्रा के बारे में समझा। I hope जो है ये आपको सारी चीजें समझ आ गई होंगी, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं the heat transfer between two black bodies के बारे में। तो हम लोगों ने देख लिया कि स्पेक्ट्रल डिस्ट्रीब्यूशन क्या होता है प्लैंक्स लॉ में, और हमने ये भी देखा कि जो स्पेक्ट्रल डिस्ट्रीब्यूशन है उस कर्व का एट अ पर्टिकुलर टेम्परेचर जो कर, आपके कर्व मिल रहा होगा उसके नीचे अगर आप लोग जितना एरिया दिख रहा है अगर उसको कैलकुलेट करते हो, that is area under the spectral distribution of a black body at a particular temperature अगर आप निकाल लेते हो तो वहां से क्या मिलता है आपको, उस पर्टिकुलर टेम्परेचर पे उस ब्लैक बॉडी की टोटल एमिसिव पावर आपको मिल जाएगी।
और यानी कि यहाँ से हम लोग अगर प्लैंक्स लॉ को at a particular temperature integrate करें from zero to infinite, that is for entire wavelength, then we will be having the total emissive power of a black body. ठीक है, that is your Stefan Boltzmann law, वो मिल जाएगा आप लोग को, वहाँ से मैंने बताया। तो अब सोचिए कि आपके पास दो ब्लैक बॉडीज हैं और दोनों ब्लैक बॉडीज जो हैं वो आपस में अगर, अ, Radiation Heat Exchange कर रहे हैं तो वो अब कैसे होगा, तो वही देखते हैं हम। चलिए हम लोग radiation heat exchange between two black bodies, okay, radiation, radiation, okay, heat transfer, radiation heat transfer, okay, between, between, okay, two, between two black, black bodies, between two black bodies, ठीक है, दो ब्लैक बॉडीज के बीच में Radiation Heat Exchange कैसे होता है, क्या-क्या चीजें इन्वॉल्व होती हैं, चलिए उसको देखते हैं। तो सपोज आपके पास कोई एक ब्लैक सरफेस है, ओके, ये कोई ब्लैक सरफेस है, let us say this is surface number 1, इसका जो टेम्परेचर है that is T one. एक और ब्लैक सरफेस लेते हैं हम लोग जिसके साथ ये एक्सचेंज करेगा, Radiation Heat Exchange करेगा, सरफेस 2, इसका टेम्परेचर है आपका T two. So T one and T two are the absolute temperature of surface 1 and surface 2, यानी कि केल्विन में लिया गया टेम्परेचर होगा ये। Now, now from the Provost law हमको पता है कि अगर किसी भी सरफेस का, किसी भी बॉडी का टेम्परेचर एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर से ज्यादा है तो वो रेडिएशन एमिट करेगा। तो क्योंकि ये भी एक पर्टिकुलर टेम्परेचर है, it is non zero, absolute zero temperature नहीं है, ये हायर देन एब्सोल्यूट जीरो है, कुछ, कुछ फाइनाइट टेम्परेचर है आपके पास। तो यहाँ पर according to the Provost law ये भी क्या करेगा, ये रेडिएशन एमिट करेगा, ठीक है। और सिमिलरली जो सरफेस नंबर 2 है वो भी रेडिएशन एमिट करेगा। नाउ बात करते हैं कि अगर मान लीजिए टी वन जो है वो ग्रेटर देन टी टू है, तब क्या होगा? तब भी लॉ तो वही है, फंडा तो वही है, तो ये जो बॉडी है आपकी, ये जो बॉडी, ये भी हर पॉसिबल डायरेक्शन में रेडिएशन एमिट करेगी, क्योंकि, क्योंकि ये ब्लैक बॉडी है। सरफेस इसका कैसा होता है, ब्लैक बॉडी का सरफेस एक डिफ्यूज्ड सरफेस होता है और एक हर संभव दिशा में ये रेडिएशन जो है एमिट करता है। So just remember that the surface of a black body is a diffuse surface, यानी कि हर दिशा में, हर दिशा में रेडिएशन ही एमिट करने वाला है। तो जितने पॉसिबल डायरेक्शंस होंगे किसी पॉइंट से, हर डायरेक्शन में वो रेडिएशन एमिट करने वाला है। यहाँ से एक पॉइंट लेंगे तो हर डायरेक्शन में ये रेडिएशन एमिट करने वाला है, डिफ्यूज सरफेस है ये ब्लैक बॉडी का, ठीक है, याद रहेगा। अब देख पाएँगे आप लोग, जैसे कि इस सिचुएशन को मैं देखूँ तो मुझे पता है Radiation Heat Transfer जो है ये होता है थ्रू इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स, ये होता है through electromagnetic waves. Electromagnetic wave हमेशा सीधी दिशा में चलती है, कभी भी यू टर्न मार करके या ऐसे जिगजैग पाथ पे तो नहीं चलती हैं। एक बार जिस डायरेक्शन में इसको आपने दागा है, इस डायरेक्शन, जिस डायरेक्शन में एक बार ये मूव करना स्टार्ट करती है उसी डायरेक्शन में कंटिन्यू रहती हैं, कभी भी अपने पाथ से डेविएट नहीं होती है, not even in a strong magnetic और इलेक्ट्रिक फील्ड, कभी भी अपने पाथ से डेविएट नहीं होने वाली है। तो ये कभी भी, कभी भी ये जो रेडिएशन इस तरफ निकल गई ना ऐसा, वो आप देख सकते हो किसी भी स्थिति में संभव नहीं है कि ये सरफेस 2 पे जा पाए।
ओके, सेम वैसे ही सरफेस नंबर टू से भी कुछ ना कुछ रेडिएशन निकल रहा होगा, क्योंकि इसका टेम्परेचर भी जो है वो एब्सोल्यूट जीरो से कुछ ज़्यादा है, टी टू टेम्परेचर है इसका, कुछ नॉन जीरो टेम्परेचर इसका, तो इसका एब्सोल्यूट टेम्परेचर टी टू है, नॉन जीरो है। तो इसमें भी आप देख सकते हो हर स-, जो पॉसिबल डायरेक्शन है उससे रेडिएशन निकल रहा होगा। मैं पूरा ऐसे ड्रॉ तो नहीं कर सकता, पूरा कचरा हो जाएगा। तो आप जस्ट इमेजिन कर लीजिए कि इस बॉडी से हर पॉसिबल डायरेक्शन में रेडिएशन निकल रहा है। सेम वैसे ही जैसे कि आपके कमरे में जो बल्ब वगैरह लगा होगा उससे हर संभव दिशा में जो उजाला है वो फैल रहा है, वैसे ही यहाँ पर भी हो रहा है। ठीक है, जैसे सपोज आपके दो बल्ब ऐसे ही देख लो ना, जैसे वो दो बल्ब है, हालाँकि बल्ब जो है वो एक ब्लैक बॉडी नहीं, बट समझ सकते हो रेडिएशन क्योंकि वहाँ से निकल रहा है, ठीक है, जो रोशनी है वो एक रेडिएशन ही है बेसिकली, तो वो निकल रही है वहाँ से, तो आप देख सकते हो कि वो हर पॉसिबल डायरेक्शन में स्प्रेड होता है। तो यहाँ से इस तरफ जो रोशनी गई है वो कभी भी इस तरफ वाले सरफेस पे नहीं टकराने वाली, यही बात होगी। तो सेम वैसी इस ब्लैक बॉडी से जो इस तरफ रेडिएशन चले गया, ठीक है, वो इस पे कभी भी स्ट्राइक नहीं करेगा। इवन कुछ रेडिएशन ऐसे दिखेंगे आपको जो इस सरफेस पे है, लेकिन they will not pass through surface number two. तो इसका मतलब ये है कि बॉडी नंबर वन से अगर कुल मिलाकर के क्यू वन रेडिएशन एनर्जी निकली है, ओके, इसको निकालना बहुत आसान है। क्यू वन रेडिएशन एनर्जी कैसे निकाल सकते हैं, हमको पता है कि इस बॉडी का जो ये ब्लैक बॉडी है, ब्लैक बॉडी नंबर वन, इसका एमिसिव पावर हो गया ई बी वन, ठीक है, और इसका सरफेस एरिया हो गया ए एस वन, ये होता है वॉट पर मीटर स्क्वायर, और ये हो गया इसका सरफेस एरिया मीटर स्क्वायर। तो आपको रेट ऑफ जो एमिशन है वो मिल जाएगा, ठीक है, इस बॉडी से कितना रेडिएशन टोटल एमिशन कितना हुआ वो आपको मिल जाएगा वॉट्स में। तो इतना एमिशन हो रहा है क्यू वन। सो क्यू वन पूरी तरह से क्यू बॉडी नंबर टू में नहीं जाने वाला है, इस तरफ हर पॉसिबल डायरेक्शन में बटेगा, जिसमें से कुछ हम देख सकते हैं कि बॉडी नंबर टू में जाएगा। तो बॉडी नंबर वन से कुल मिलाकर के कितना निकल रहा है, क्यू वन निकल रहा है, ठीक है। बॉडी नंबर वन से कुल मिलाकर के कितना निकल रहा है, इससे क्यू वन निकल रहा है, और क्यू वन का कुछ हिस्सा बॉडी नंबर टू में भी जा रहा है, तो उसको लिखता हूं क्यू वन टू। तो बॉडी नंबर वन से टू में कुछ हीट गई, दिस इज द हीट और you can say radiation from surface one to surface two, या बॉडी वन टू बॉडी टू, ऐसा बोल सकते हो। सिमिलरली बच्चों यहां से भी हर पॉसिबल डायरेक्शन में रेडिएशन इस तरह से निकल रहा होगा, ठीक है। तो इससे कुल मिलाकर के इससे जो रेडिएशन निकल रहा है क्यू टू लिख सकते हो, E B two okay into A S two, ऐसा। तो कुल मिलाकर के इतना रेडिएशन इसमें से एमिट हो रहा है इस ब्लैक बॉडी से। अब ये भी हर पॉसिबल डायरेक्शन में जा रहा है, लेकिन पूरी तरह से इसका रेडिएशन जो निकला क्यू टू जो टोटल यहाँ से निकल रहा है, ये पूरा का पूरा वन में जा सकता है क्या? नहीं, है ना, इसका कुछ पोर्शन ही बस वन में जा सकता है। तो यहाँ से कुछ पोर्शन यहाँ पर गया, तो बॉडी नंबर टू से वन में जितना गया that is Q two one. This is the radiation heat transfer from surface two और body two to body number one. तो यहाँ आप एक चीज नोटिस कर पा रहे हो, हमने यहाँ पर माना है T one is greater than T two, बट, बट जो रेडिएशन है वो हायर टेम्परेचर वाली बॉडी से लोअर में तो गया ही गया, ये देखो, लेकिन साथ ही साथ लोअर वाले से हायर टेम्परेचर वाली बॉडी पर भी आया। इसका मतलब है कि यहाँ पर ऐसा जरूरी नहीं कि, अ, हमेशा हायर से लोअर ही रेडिएशन जाएगा, लोअर टेम्परेचर वाली बॉडी से कोई रेडिएशन हायर टेम्परेचर वाली बॉडी तक आ ही नहीं सकता, ऐसा तो नहीं कह पाओगे आप लोग, कभी भी ऐसा नहीं होगा। तो फिर ऐसे में तो बोलोगे सर यहाँ तो low temperature to high temperature भी हीट ट्रांसफर हो रहा है, तो यस बिल्कुल, रेडिएशन जो हीट यहाँ से जो रेडिएशन के फॉर्म में जो हीट निकल रही है वो सरफेस 2 से सरफेस 1 में भी जा रही है। तो यहाँ पर थोड़ा सा आप लोगों को दिक्कत होगा क्योंकि आपने सेकेंड लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स से पढ़ा होगा कि higher temperature to lower temperature जो है हीट ट्रांसफर होता है। सेकेंड लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स के थ्रू ये हम लोग कंक्लूड कर पाते हैं कि हायर टेम्परेचर से लोअर टेम्परेचर में हीट ट्रांसफर होता है। तो यहाँ पर हम लोग अब उसको थोड़ा सा मॉडिफाई कर लेते हैं, यहाँ पर इसको थोड़ा सा मॉडिफाई कर लेते हैं। देखो सरफेस नंबर 1 से 2 में कुछ गया, लेट अस से कुल मिलाकर के 10 वॉट ऐसा इसमें गया सरफेस 1 से 2 में, 2 से निकल करके 1 में 2 वॉट्स एनर्जी या हीट कह लीजिए आ गई। तो एक्चुअली में बॉडी नंबर 1 ने कितना गया, इसने 10 इसको दिया, 2 इसने वापस कर दिया, तो टोटल यहाँ से यहाँ कितना गया, यहाँ से गया 8 वॉट। इसको बोलते हैं Q net, Q net, okay. तो जो नेट हीट ट्रांसफर है वो हमेशा हायर से लोअर टेम्परेचर की तरफ होता है, और क्यू नेट आप लिख सकते हो, क्यू नेट आप बच्चों लिख सकते हो is equal to, is equal to लिख सकते हो Q one two minus Q two one. This will be the heat transfer from surface 1 which is at higher temperature to surface 2 minus heat transfer, or you can say radiation trans radiation heat transfer from surface 2 to surface 1. Surface 2 is at lower temperature. तो ये आप लोग को नेट हीट ट्रांसफर रेट मिलेगा या net radiation heat, heat transfer आप लोगों को यहाँ मिलेगा between black body number 1 to black body number 2 और सरफेस 1 और surface 2 which is our black bodies. ठीक है, तो ये आप लोगों को मिला। तो इसकी वैल्यू लिख सकते हैं। अब देखो हम लोग इसकी वैल्यू हम लोग लिख सकते हैं इजीली, ओके, इसकी वैल्यू हम लोग लिख सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ से देख पाएँगे आप लोग, यहाँ से आप लोग देख पाओगे कि Q12 क्या है। Q12 is the fraction of radiation energy from surface 1 to surface 2। ठीक है, सरफेस 1 से सरफेस 2 में इतना जो रेडिएशन है वो गया। So Q12, this is the part of radiation. Total कितना निकल रहा है, Q1 निकला, तो Q1 निकला, Q1 में से Q12 चले गया बॉडी नंबर 2 में, और बॉडी नंबर 1 ने एक्चुअल में कितना किया था, Q1 किया था। So this is the part of radiation energy, okay, which is being transmitted to surface 2 from surface 1, और ये टोटल जितना रेडिएशन इसने एमिट किया। सिमिलरली आप यहाँ पर देख सकते हो, सिमिलरली आप यहाँ पर देख सकते हो, ये हो जाएगा आप लोगों के पास Q21, this is the radiation energy transferred by surface 2 to surface number 1, और सरफेस नंबर 2 ने कितना एक्चुअल में किया, Q2 किया। ठीक है, this ratio is known as F12, this ratio is known as F21. This is fraction of radiation energy from surface 1 to surface 2, fraction of radiation energy from surface 2 to surface 1, ऐसा इसको याद रख सकते हैं। अब इसको बोलते क्या है, इसको बोलते हैं हम लोग शेप फैक्टर। इसको क्या बोलते हैं, shape factor, shape factor, okay, shape factor, shape factor बोलते हैं। तो शेप फैक्टर क्या बताता है, शेप फैक्टर बताता है ratio of radiation energy transfer from one surface to another surface divided by the total radiation emitted by the surface. ठीक है, तो इसको आप लोग एक जनरल फॉर्म में लिख सकते हो, F I J, F I J आप लिख सकते हो is equal to, is equal to Q I J, that is, that is radiation from surface I to surface number J divided by radiation energy emitted by the surface I. ठीक है, तो ये रेशियो बताता है कि सर, ये रेशियो बताता है कि कितना हिस्सा, what fraction of radiation is being transferred from one surface to another surface. जैसे कि आप इसकी वैल्यू सपोज आ गई 0.4, सपोज इसकी वैल्यू आ गई 0.4 की वैल्यू, जिसका मतलब ये है कि सपोज आप जो आप लोग का आई सरफेस और जे सरफेस है, आईथ और जेथ कोई भी नंबर ऑफ सरफेस हो सकते हैं ना, तो कोई भी रैंडमली दो सरफेस पकड़े हम लोग, आई और जे, आई जे जैसे कि लिख सकता हूँ, आई क्या होगा 1 2 3 4, आई की वैल्यू होगी, आई क्या लिख सकते हो 1 2 3 4 एंड सो 1, जे क्या लिख सकते हो 1 2 3 4 एंड सो 1, इस तरह से लिख सकते हो। ठीक है, सो जैसे मैं लिख रहा हूँ एफ आई जे, तो आई सरफेस से जे सरफेस में कितना हिस्सा जाता है 0.4, यानी कि परसेंटेज में बात करें तो 40%। तो ऐसा बोल सकता हूं कि सरफेस आई का जितना रेडिएशन है उसका 40% हिस्सा बॉडी नंबर जे में जा रहा है। So this is the shape factor, इसको व्यू फैक्टर भी बोलते हैं, और view factor, okay, view factor, view factor, ठीक है, व्यू फैक्टर भी बोलते हैं। नाउ Q1 हम लोगों ने देखा, देखो Q1 हम लोगों ने देखा, Q1 जो हम लोगों ने देखा that is EB into AS1 या A1 भी बोल सकते हो, simple surface area of surface number 1। ठीक है, तो यहां से देखो, यहां से देखो, ओके, हम लोग लिख सकते हैं Q1 क्या हो जाएगा, EB that is from Stefan Boltzmann law, क्या लिख सकता हूं मैं, sigma into T1 raise to power 4 into A1 या AS1 लिख लो। Q2 क्या लिख सकता हूं बच्चों, from Stefan Boltzmann law EB2 क्या हो जाएगा, sigma into T2 raise to power 4 into A2 हो जाएगा यहां से। ठीक है, ये हो गया आप लोगों के पास। नाउ यहां से मैं Q12 लिख सकता हूं, यहां से इसको मल्टीप्लाई कर दो तो Q12 क्या मिल जाएगा, A1 into F12 into sigma into T1 raise to power 4, equation number 1। Q21 क्या लिख सकता हूं, यहां से इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो तो क्या मिल जाएगा, A2 into F Two one, okay, into sigma into T two raise to power four, ये हो गया भैया, है ना। तो हम लोगों को यहाँ से शेप फैक्टर के हेल्प से देखो इजीली मिल सकता है कभी भी कि सरफेस आई से सरफेस जे में कितना हीट जा रहा होगा, ठीक है। ये बहुत इजीली यहाँ से हम लोगों को मिल जाता है। तो शेप फैक्टर से हमको ये पता चलता है कि एक बॉडी से निकल करके किसी भी दूसरी बॉडी में, और जरूरी नहीं कि सिर्फ दो बॉडीज के बीच में हो हीट ट्रांसफर हो। जैसे कि भाई आपके कमरे में लाइट जल रही है तो सिर्फ आपके टेबल पे या आपकी बॉडी पे या आपके, आपके हाथ पे ऐसा रोशनी पड़ी, ऐसा नहीं है। जितनी, जितनी चीज़ें उसके दायरे में आ रही हैं उन सभी पर जो, अ, रेडिएशन है, जो उजाला है, वो पड़ रहा है। लेकिन जो जिस चीज़ को ये नहीं देख सकता, जैसे सपोज बल्ब, बल्ब जो है, सपोज उस तरफ की जो वॉल है जिस कमरे में जैसे मैं खड़ा हूँ, तो ये जो बल्ब है इसके लिए जो मेरे, अ, मेरे बाजू में जो कमरा है उसकी वॉल्स, उसमें रखी हुई चीज़ें, वहाँ जो खड़े हुए पर्सन्स हैं वो विजिबल नहीं है, तो ये कभी भी वहाँ उजाला नहीं दे सकता। तो बेसिकली जितना पोर्शन विजिबल रहता है एक बॉडी से, एक बॉडी को दूसरे बॉडी का जितना पोर्शन विजिबल रहता है या जितना वो व्यू कर सकता है, वो उतने ही पोर्शन पर रेडिएशन अपनी छोड़ सकता है। जैसे कि मैं अभी सामने खड़ा हूं, मेरे ऊपर बल्ब की रोशनी पड़ रही है, तो मेरे पीछे एग्जैक्टली ये रेडिएशन डायरेक्टली नहीं पड़ रहा होगा, हाँ कहीं से टकराव करा के रिफ्लेक्ट एक्सेट्रा करके पीठ की तरफ जा, भी रेडिएशन जा रहा होगा। लेकिन जब मैं डायरेक्ट इंसिडेंट रेडिएशन की बात करूं तो इसमें मेरी बॉडी पे जो डायरेक्टली रेडिएशन इंसिडेंट हो रहा है वो तो कभी भी पीछे की तरफ नहीं हो पाएगा, क्योंकि ये जो मुझे बल्ब दिख रहा है, ये जो बल्ब जो मुझे दिख रहा है उसके लिए मेरा बैक पोर्शन जो है वो इस बल्ब के लिए विजिबल नहीं है। तो क्योंकि ये बल्ब मेरे बैक पोर्शन को व्यू नहीं कर सकता, ठीक है, तो उस कारण वहां पर रेडिएशन जो है उसका नहीं पहुंचेगा। जैसे कि अभी सपोज कैमरा की बात करते हैं, तो कैमरे के थ्रू आप मुझे देख सकते हो। तो सपोज जैसे कैमरा सपोज कोई सोर्स ऑफ रेडिएशन है, कैमरा सपोज कोई सोर्स ऑफ रेडिएशन है, तो वो ये जो सोर्स ऑफ रेडिएशन है ये मेरी सिर्फ इस वाले पोर्शन को देख सकता है, मेरे बैक पोर्शन को नहीं देख सकता। तो यहाँ पर जब हम दोनों आपस में रेडिएशन हीट एक्सचेंज करेंगे ना, तो मेरे बैक पोर्शन का और इसका कोई लेना देना नहीं होगा। जो भी रेडिएशन हीट एक्सचेंज होगा मेरे फ्रंट फेस और इस कैमरे के फ्रंट फेस पे होगा। कैमरे के, कैमरे के बैक साइड भी कुछ कुछ अरेंजमेंट्स होती है, उस तरफ कुछ रेडिएशन अगर निकल रहा है तो फिर वहां पर से और मेरे बॉडी का कोई लेना देना नहीं होगा, उसका रेडिएशन उस तरफ कहीं जा रहा होगा, मेरे साथ इंटरेक्ट नहीं कर पा रहा होगा। तो बेसिकली दो बॉडीज एक दूसरे का जितना पार्ट व्यू कर सकते हैं ना, उसी के हिसाब से, उसी के हिसाब से उन दोनों के बीच में रेडिएशन हीट एक्सचेंज होता है। जैसे सपोज अब मेरे ये सपोज जैसे मेरे आ, ऐसा मुझे मान लो कि मेरी बॉडी को मैं एक, एक फ्लैट प्लेट की तरह एक मान लेता हूँ, एजम्पशन कर लेते हैं, सपोज एक पेपर की तरह मान लेते हैं, हालांकि पेपर की तरह मैं नहीं हूँ, काफ़ी हट्टा कट्टा मोटा सा हूँ, लेकिन ठीक है मान लेते हैं। तो क्या है, आप फ्रंट फेस देख पा रहे हो, बैक फेस नहीं देख पा रहे हैं, ठीक है। तो मान लीजिए फ्रंट फेस मेरा टोटल सरफेस एरिया का 50% है, 50% पीछे है।
लेकिन कैमरा जो है, कैमरा का मैं जैसे सिर्फ लेंस और कुछ चीज़ें देख पा रहा हूँ, ठीक है, कैमरे का यानी कि आपका जिस आपको ही सपोज तो मैं आपका कुछ हिस्सा बस देख पा रहा हूँ, आपने जैसे मोबाइल रखा था आपका सिर्फ फेस देख पा रहा हूँ। अगर मैं कैमरे से बात करूँ तो भी जो कैमरा भाई साहब है इनका सिर्फ लेंस और कुछ छोटी-मोटी जो इसके एलिमेंट्स है वो मुझे विजिबल है, लेकिन कैमरा जो है वो मेरा 50% एरिया देख सकता है और शायद मैं जितना देख रहा हूँ ना वो 50% नहीं है, वो शायद उससे कुछ कम है। मैं इसका सिर्फ सामने का कुछ हिस्सा देख पाता हूँ, यानी कि अगर मैं उसका टोटल सरफेस एरिया के टर्म में बात करूँ तो उसके टोटल सरफेस एरिया का मैं लगभग कुछ 15 से 20% देख पा रहा हूँ। तो इसका मतलब ये है कि अगर कोई बॉडी मुझे 50% देख पा रही है तो इसका मतलब ये नहीं कि मैं भी उसको 50% ही देख पाऊंगा, नहीं, मैं हो सकता है कि उसका 10% बस देख सकता हूँ, हो सकता है कि 5% देख सकता हूँ। यानी कि इसका मतलब ये है कि अगर एफ वन टू यानी कि बॉडी वन बॉडी टू का जितना परसेंट हिस्सा व्यू कर सकती है, that is the view factor और शेप फैक्टर, ये एफ टू वन के बराबर हो ऐसा नेसेसरी नहीं है। हो सकता है किसी क्वेश्चन में ऐसा मिल जाए आपको कि एफ वन टू और एफ टू वन बराबर है, बिल्कुल मिल सकता है, ठीक है, लेकिन ऐसा नेसेसरी हमेशा हो, इट्स ऐसा नहीं होगा, इट्स, इट्स नॉट नेसेसरी। हो सकता है कि किसी स्पेसिफिक केस में ये दोनों बराबर हो जाएं, लेकिन जनरली ये बराबर नहीं होंगे, किसी स्पेसिफिक केस में बराबर हो सकते हैं। अब जैसे एग्जांपल तो सर कब हो सकते हैं, तो जैसे कि, जैसे कि आप अपने दोनों हाथ को इस तरह से एक दूसरे के सामने लाओ, तो इस ये हाथ की सपोज ये जो हाथ है, इस हाथ का ये फेस और ये फेस एक दूसरे के पैरेलल रख दूं, तो ये इसका ये फेस देख सकता है कंप्लीटली और ये इसका ये फेस कंप्लीटली देख सकता है, ठीक है। तो जितना, जितना ये हाथ इस हाथ को देख सकता है उतना ही ये हाथ इस हाथ को भी देख सकता है। तो एफ, इसको मैं 1 मानता हूं, इसको 2 मानता हूं, तो एफ वन टू और एफ टू वन यहां पर क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे। यानी कि जैसे कि आपके पास दो पैरेलल प्लेट्स हो गई कुछ इस तरह से, दो पैरेलल प्लेट्स हो गई यहां पर इस तरह से पैरेलल प्लेट्स हो गई, एकदम पैरेलल एक दूसरे के, साइज वाइज सब दोनों का बराबर है, जो हाइट और विड्थ इसकी है वही इसकी भी है, तो उस केस में ये हो सकता है। लेकिन अगर थोड़ा थोड़ा भी कुछ इम्प्रॉपर अरेंजमेंट होगा तो वहां फिर कैलकुलेशन की रिक्वायरमेंट होगी, हो सकता है कैलकुलेशन के बाद मिल जाए बराबर, हो सकता है ना भी मिले, ठीक है। तो ऐसा मैंडेटरी नहीं होता। तो व्यू फैक्टर चीज समझना है आपको कि आप लोग किसी बॉडी का कितना पोर्शन देख सकते हो वो बताता है। यानी कि जैसे कि एफ वन टू में बोल रहा हूँ पॉइंट फाइव, यानी कि बॉडी नंबर 1 बॉडी नंबर 2 का 50% पोर्शन व्यू कर सकती है, दैट्स वाई इसको व्यू फैक्टर भी बोलते हैं। और जितना पोर्शन विजिबल होता है उतने ही पोर्शन के साथ Radiation Heat Exchange फिजिबल होता है, पॉसिबल होता है। आई बात समझ में? तो यहां से हम लोग को क्यू वन टू और क्यू टू वन मिल गया। हम लोगों को क्यू नेट निकालना है, हम लोग को क्यू नेट निकालना है, ठीक है। क्यू नेट निकालना है तो क्या हो जाएगा, क्यू नेट, क्यू नेट जो हो जाएगा, क्यू नेट जो हो जाएगा that is A one F one two into sigma into T one S to power four minus A two F two one okay into sigma into T two raise to power four, ठीक है। ये मैंने आपको बताया है ना, ये हो गया आप लोगों के पास। तो यहां से आप लोग जो नेट हीट एक्सचेंज है वो इजीली यहां पर फाइंड आउट कर सकते हो, ठीक है।
तो बाकी का देखेंगे हम लोग आगे के लेक्चर में, वहाँ पर मैं आप लोगों के साथ शेप फैक्टर से रिलेटेड और भी बातें करूँगा। काफ़ी लंबा लेक्चर हो चुका है तो इसको यहाँ पर पॉज करते हैं। नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे बच्चों हम लोग, वहाँ पर हम लोग Radiation Heat Exchange के बारे में और भी बात करेंगे, शेप फैक्टर के बारे में चीज़ें बताऊँगा आपको मैं, ग्रे सरफेस के बीच में जो हीट एक्सचेंज होता है उसमें क्या-क्या करना होता है शॉर्ट में मैं आप लोग को वहाँ पर बताऊँगा। एंड आई होप आप लोग सारी चीज़ें समझ पाओगे, ठीक है। तो ये लेक्चर कैसा लगा आप लोग को बिल्कुल कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा। और अगला जो लेक्चर होगा जिसमें हम लोग न्यूमेरिकल्स भी देखने वाले हैं, that will be the last lecture of heat transfers crash course, okay. तो आई होप आप लोग काफी अच्छा अप्रिशिएट करेंगे और इसी तरह से हम लोगों को प्यार करते रहेंगे, ठीक है। तो love you all, thank you very much.